इवनिंग रितिका। आ जाओ इसके बाद। हाँ ये सच है। <laughs> मैं सो जाती हूँ, मुझे पता नहीं चलता, कभी भी नींद आ जाती है, फिर कभी भी एक्टिव हो जाती हूँ मैं। अरे अब इतनी एक्टिव हूँ, सब सो रखे हैं और मैं सोच रही क्या करूँ, मैं मैं उठ गई। <laughs> अच्छा क्या कहते हैं, सबको पता है ना कि यार मैंने फिर ओके एक सेकेंड, हाँ स्क्रीन दिख रही है सबको?
Yes ma'am.
ठीक है।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
अरे स्पॉटलाइट ऑन करके जब मैं स्क्रीन शेयर करती हूँ ना तो मेरा ही चेहरा दिखता है रिकॉर्डिंग में, बहुत ही डरावना लगता है मुझे देख के। चलो तो हम लोग एंडोक्राइन सिस्टम कर रहे थे, है ना, केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन वाला चैप्टर कर रहे थे, करेक्ट?
Yes ma'am.
हम लोगों ने गुड, हम लोगों ने क्या डिसाइड किया था कि टेंथ तक हम लोग इलेवेंथ करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे?
Yes ma'am.
बोर्ड्स की प्रिपरेशन।
बोर्ड्स की प्रिपरेशन।
बोर्ड की प्रिपरेशन में क्या क्या आता है? आपके NCERT के चैप्टर आते हैं ट्वेल्थ के, करेक्ट? That means twelfth चलेगा। और क्या होता है उसमें? एमसीक्यूज आते हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए हमने जो करना है वो पहले हमने नीट के ही लगाने हैं। नीट वाले एमसीक्यूज आ जाते हैं, उसी तरीके के आते हैं, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते, ठीक है। नीट के प्रैक्टिस कर लोगे तुम्हारी प्रिपरेशन हो जाएँगी। और एक एजर्शन रीजन आते हैं, करेक्ट?
यो मैम।
और एजर्शन रीजन सिर्फ तब निकलेंगे जब प्रैक्टिस होगी, तो ये हम एम्स वाले लगा लेंगे, है ना। तो जो से चैप्टर आपके बोर्ड्स में आने वाले हैं हम वो प्रिपेयर करेंगे इसको, ठीक है। तो एक तारीख, सॉरी, इलेवन, एक तारीख है, ग्यारह तारीख से लेकर ट्वेंटी फोर तक, वैसे तो मुझे उम्मीद है कब में हो जाएगा, पर चलो इलेवन से ट्वेंटी फोर तक हम लोगों ने बोर्ड्स प्रेप करना है। तो क्लास में बोर्ड्स रिवीजन होगा, ठीक है। तो बोर्ड्स के रिवीजन के साथ, क्योंकि तुम बहुत आराम से देख सकते हो कि होना NCERT है, हम्म? उसके अलावा एमसीक्यू एजर्शन रीजन होना है, तो आपकी नीट की ऑटोमेटिक प्रिपरेशन होनी है, अपने आप प्रिपेयर हो जाएगा नीट, तुमको पता भी नहीं चलेगा, राइट। तो सारे बच्चे आएँगे जिनको भी तैयारी करनी है एंट्रेंस की भी और बोर्ड्स की भी, राइट। क्योंकि काफ़ी बच्चे इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि उनको लग रहा है कि बोर्ड्स की प्रेप करनी है और अभी हो नहीं रही है, तो आराम से बोर्ड की प्रेप भी होगी और एंट्रेंस की भी होगी, ठीक है। तो ये जो ड्रॉपर्स है वो भाग में जाना, ओके।
यो यो मैम।
हाँ don't worry, मेरे बहुत अच्छे से दिमाग में है तुम्हें क्या करवाना है क्या नहीं, तो जितना तुम्हें टेंशन है रिजल्ट की मुझे भी है। एक सेकंड में दरवाज़ा बंद कर लूँ।
तो मार्च में एक टाइम आएगा जब छुट्टियाँ आएंगी, so I will be available, तो तुम कांटेक्ट कर सकते हो, तुम अपने हिसाब से डाउट क्लास लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है मुझे पढ़ाने में, कोई दिक्कत नहीं है अगर तुम्हारे पास नीयत है तो, ठीक है। लेकिन तुम्हारा रिजल्ट आना मेरे लिए भी ज़रूरी है। तो उसमें तो देखो तुम भी कुछ नहीं कर सकते, मैं भी कुछ नहीं कर सकती, जादुई शक्तियाँ हमारे पास नहीं है, ठीक है। हम सिर्फ मेहनत करके कोशिश कर सकते हैं कि हम पेपर अच्छा दें, राइट। तो हम उसी पे फोकस करेंगे, तुम भी मैं भी। रिजल्ट मेडिकल काउंसिल उन्होंने बनाना है, हमने बनाना नहीं है, उनकी दिक्कत है, राइट। तुम अपनी पढ़ाई पे, अपने डेडिकेशन पे फोकस करेंगे, ओके। तो आज एक इंसिडेंट हुआ, मैं बताना चाहूँगी ज़बरदस्ती, चाहे तुम ना सुनना चाहो तो, लेकिन सुनो। सो, बताऊँ नहीं बताऊँ?
मैम बताओ।
कौन था यार ये? अच्छा हेडफोन गलत लगाया मैंने, मेरे ये वाले हेडफोन चलते चलते नहीं है, मैं सोचूं आवाज़ यहाँ कहाँ से आ गई। अच्छा चलो थोड़ा सा पढ़ाती हूँ फिर बताती हूँ, फिर थोड़ा फ्लो बन जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। Thyroid Gland हम लोग कर चुके थे, करेक्ट?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
कितने तरीके के सेल पड़े थे थायराइड में? कितने तरीके के सेल पड़े थे थायराइड में? गुड इवनिंग साहिल। कितने तरीके के सेल पड़े थे थायराइड में? बेटा क्वेश्चन ध्यान से सुनो। हम्म, नहीं पढ़ा घर जाके? गुड इवनिंग ओशियन। बेटा Thyroid Gland जब हमने पढ़ा था तो उसमें दो तरीके के सेल्स को पढ़ा था, ठीक है। एक थे thyroid follicles, if you remember, ये वाले जिनके बारे में हमने पढ़ा था जो थायराइड हार्मोन सिक्रीट करते हैं, राइट। और दूसरे जो हमने सेल पढ़े थे those are the C cells. क्या सी सेल्स के बारे में हमने और कुछ पढ़ा?
No ma'am.
नहीं ना, धोखा हो गया ना, पूछा नहीं किसी ने। कल मैंने पूरा वेट किया कि कोई पूछेगा, किसी ने पूछा ही नहीं। कोई बात नहीं, जब तुमको याद आएगा तभी पूछूंगी मैं, ठीक है। सी सेल्स, चलो देखते हैं कहीं इसका फंक्शन आएगा किसी और हार्मोन के साथ, तब तुम्हारा इस पे ध्यान जाएगा। वेट करते हैं तब तक। तो थायराइड हमने पढ़ लिया था और हम NCERT Reading पे पहुंचे थे, राइट, इसी चैप्टर की, करेक्ट।
Ji ma'am.
Yes ma'am.
थोड़ी सी रीडिंग करा के स्टार्टिंग में बोर करा दो, फिर उसके बाद नया टॉपिक करा के फिर थोड़ी रीडिंग करा दूंगी, ऐसे कर लो,
Yes ma'am.
क्योंकि NCERT Reading करनी तो जरूरी है, राइट। तो बुक खोलो, पेंसिल उठाओ, जहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा फटाफट लिखेंगे और आगे बढ़ेंगे, करेक्ट। चलो सो ये हमें पता ही है इस पेज पे जो भी लिखा है हमें एक्चुअल में सब पता है, बस हमें ये देखना है NCERT ने कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं लिख दिया और NCERT ने लिखा कैसे है, दो ही चीजें जाननी होती है हमें और कुछ नहीं, right. So pituitary gland is located in a bony cavity called sella turcica. ये देखी थी हमने,
Yes ma'am.
Yes ma'am.
बहुत प्यारी सी देखी थी ना हमने, कितने अच्छे से स्कैन में देखी थी, तो वो तो याद रहेगी। टर्सिका के शायद स्पेलिंग मैंने गलत लिखे थे, <laughs> देख लेना भाई। तो पिट्यूटरी ग्लैंड को मैं ऐसे डब्बा बना देती हूँ क्योंकि यहाँ तो ये पिट्यूटरी की बात करने वाला है, ठीक है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड जिस डब्बे में पड़ी है वो है sella turcica, it's a bony cavity, ठीक है भाई। सुनो, सबसे बुरा होगा जब ये बोनी को हटा के कार्टिलेजिनस करे और तुम सेला टर्सिका देख के एक्साइटेड हो जाओ, अरे अरे ये तो वही है वही है। बोनी कैविटी बोला उसने, कार्टिलेजिनस या हाइलिना ऐसा कुछ वर्ड यूज नहीं किया, बी केयरफुल, ठीक है। तो स्फीनॉइड बोन के डिप्रेशन को yes Pratibha, bony cavity which is known as sella turcica, याद रखना, ऐसे खेला जा सकता है। बोनी कैविटी को अंडरलाइन करो। And is attach to the hypothalamus by a stalk. तो हाइपोथैलेमस से वो स्टॉक के थ्रू अटैच होती है। स्टॉक का नाम क्या होता है, जैसे बनाते हैं हम, यहाँ से ये ऐसे अटैच होती है और ये हाइपोथैलेमस होता है। तो स्टॉक का नाम क्या था,
Infundibulum.
Infundibulum. तो वहाँ लिख लो इसी के साथ स्टॉक के ना ब्रैकेट में ऊपर डाल के या ऐसे करके लिख लो इनफंडिबुलम, ठीक है, नाम याद रह जाएगा फिर हमें। चलो, it is divided anatomically into an adenohypophysis and neurohypophysis. Anatomically मतलब अंदर से अगर हम इसे देखें काट के, हम देख रहे हैं कि न्यूरॉन से कैसे बनी है, तो हम कहते हैं कि ये होती है हमारी एक एडिनोहाइपोफाइसिस और एक न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो इसको एडिनो लिखते हैं हम, और एडिनो is anterior और सॉरी पोस्टीरियर, कौन सी होती है?
एंटीरियर।
एंटीरियर।
शाबाश, वेरी गुड। तो इसको मैं पोस्टीरियर भी लिख देती हूँ, उसको मैं एंटीरियर लिख देती हूँ, बहुत अच्छे से पता है तुम्हें, good. Adenohypophysis consist of two portion, इसके पास दो पोर्शन है, एक है पार्स डिस्टेलिस और एक है पार्स इंटरमीडिया, राइट। इसी चीज को यहाँ लिख दूं मैं, ये है मेरा पार्स डिस्टेलिस या इंटरमीडिया,
Distalis.
Distalis.
और इंटरमीडिया है हमारा ये, है ना, राइट। तो उन्होंने बहुत ब्यूटीफुल तरीके से वही बताया जो हमें पता था, फिर भी इसको अंडरलाइन चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो तुमने डायग्राम बनाया, that is actually sufficient. Now the pars distalis region of pituitary, ये वाला region of pituitary commonly called anterior pituitary. तो देखो anterior pituitary actually pars distalis को कहते हैं। तो मैं इसको रब कर रही हूँ, एडिनोहाइपोफाइसिस को रब कर रही हूँ। एग्जैक्टली NCERT की लाइन हम पिक करते हैं कि वो क्या कर रहा है। पार्स डिस्टेलिस का दूसरा नाम है एडिनोहाइपोफाइसिस, पार्स इंटरमीडिया का नहीं लिया उसने। ये फर्क देख रहे हो कितना छोटी सी इंपॉर्टेंट बात इन्होंने लिख दी है, राइट। तो इस लाइन को पक्का अंडरलाइन करो क्योंकि हमारा इस पे ध्यान नहीं गया था। That pars distalis region of pituitary, इसको कॉमनली हम एंटीरियर पिट्यूटरी कहते हैं, और ये कौन से हार्मोन सिक्रेट करती है वो यहाँ इसने बताया, ठीक है। तो pars intermedia is not anterior pituitary, actually pars distalis is only which is considered as anterior pituitary. Clear सबको?
Ma'am pars distalis को कहते हैं एडेनोहाइपोफाइसिस।
हाँ, एडिनोहाइपोफाइसिस तो वैसे तो पूरे को कहेगा बेटा, सॉरी मैंने हाँ डिस्टेलिस और इसे कहते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी।
यस।
इस पूरे स्ट्रक्चर्स को स्ट्रक्चर को, इसको मैं लिख देती हूँ वन, इसको मैं लिख देती हूँ टू, ठीक है। तो वन प्लस टू को दोनों को हम टुगेदर हम बोलेंगे एडिनोहाइपोफाइसिस, ठीक है। अब ठीक है,
Yes ma'am.
Yes, hmm, yes Sahil. Now anterior pituitary क्या सिक्रीट करती है वो हार्मोन यहाँ पे लिखे हैं, तो ये तो हमने ऑर्डर में पढ़े थे। मैं सजेस्ट करूंगी जिस ऑर्डर में तुमने पढ़े हैं ना, चाहे तुमने मेरे से पहले भी पढ़े हैं या खुद से पढ़े हैं, उसी ऑर्डर में याद रखना, कोई एक तरीका याद रखना, तीन चार मत करना, खो जाओगे। कोई एक तरीका ढूंढ लो और उसी पे टिके रहो और उसी को बार बार पढ़ो। This is a trick. आप पांच किताबें मत पढ़ो, आप एक किताब को पांच बार पढ़ो, बात बन जाती है, वैसे वाली बात है, ठीक है। तो पहला है ग्रोथ हार्मोन, जब हमने देखा था बच्चा छोटू से बड़ा हो गया था। फिर हमने पढ़ा था बच्चे को क्या खाना चाहिए, तो प्रोलैक्टिन के बारे में पढ़ा था। फिर हमने थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन की तरफ चले गए। थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन वो वाले हार्मोन है जो Thyroid Gland को स्टिमुलेट करते हैं, आयोडीन वाला पार्ट आता है। फिर एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन जो एड्रीनल ग्लैंड के ऊपर जाते हैं, सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग ग्लैंड वही है। फिर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन किसका पार्ट थे, कौन सी बड़ी टर्म का पार्ट थे?
Gonadotrophins.
गोनाडोट्रोफिन्स, वेरी गुड, शाबाश, ठीक है। अब देख पार्स इंटरमीडिया के बारे में यहाँ लिखा है, तो यहाँ डब्बा बना सकती हूँ मैं, नहीं तो तुम एंटीरियर पिट्यूटरी का भी बना सकते हो। बहुत ईजी नोट्स हो जाते हैं NCERT पढ़ती। Pars intermedia secrete only one hormone, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि इसने सिर्फ एक हार्मोन सिक्रीट किया जिसका नाम है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो क्या करता है in human pars intermedia is almost merge. अच्छा इन्होंने फंक्शन नहीं बताया, छोड़ो ना। ये कह रहे हैं ह्यूमन में pars intermedia is almost merged with pars distalis. Completely merge word नहीं यूज किया है, pars intermedia is almost merge. तो देखो ये बहुत स्ट्रॉन्ग लाइन है, ये आपको असर्शन रीजन में कंफ्यूज करने के लिए ली जा सकती है, इसे अंडरलाइन करो, ओके, विद पार्स डिस्टेलिस। इतनी सी बात इन्होंने बोली है कि ऑलमोस्ट मर्ज ही दिखाई देता है आपको, एक ही तरीके का सेगमेंट दिखाया। बहुत ध्यान से देखोगे तो थोड़ा फर्क दिख जाएगा, पर तुम्हें इतना डिटेल में जाना नहीं है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मर्ज वर्ड इंपॉर्टेंट था। नाउ न्यूरोहाइपोफाइसिस, ये वाला part pars nervosa is also known as posterior pituitary. तो ये तीनों नाम इसी के है, न्यूरोहाइपोफाइसिस, मैं यहाँ लिख लेती हूँ neurohypophysis slash pars nervosa slash posterior pituitary. Clear? ये क्या करता है, ये रहा इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। देखो पैराग्राफ का हैंड आ रहा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, that it stores, पहला फंक्शन है इसका। तो मैं अभी भी सजेस्ट करूंगी न्यूरोहाइपोफाइसिस जहां ये बना रहे हो ना तुम, ये, ये रहा, जहां ये बना रहे हो ना उसके साथ में इसका फंक्शन लिख लो, इसमें कंफ्यूजन होती है। एक है स्टोर और दूसरा है रिलीज, वहां पे उसने साफ साफ लिखा है, तो यही वर्ड ध्यान रखनी है। ये स्टोर करता है और रिलीज करता है, देखो फंक्शन भी दो करता है, ठीक है, और हार्मोन भी दो ही रिलेटेड है। कौन से दो हार्मोन है?
ADH and
ADH और ऑक्सीटोसिन।
हाँ तो वैसोप्रेसिन के ब्रैकेट में लिख लो एडीएच, उसके ब्रैकेट डाल के लिख दो एडीएच, राइट, क्योंकि यहाँ लिखा नहीं है। Okay done,
Yes ma'am.
बहुत बढ़िया। इतना डिफिकल्ट था कुछ?
No ma'am.
कुछ नहीं था यार, तुम्हें पता है, बस तुम जान रहे हो NCERT में कैसे लिखा है। तो दो लाइनें हमने ट्रिकी अभी देखी, वो अच्छा था। Now it is synthesized by the hypothalamus, sorry, oxytocin and vasopressin are actually synthesized by hypothalamus and transported axonally to the neurohypophysis. देखो ध्यान रखना, लाइन बड़ी चालाकी से लिखी गई है कि हाइपोथैलेमस में ये बना, सिंथेसाइज हुए दोनों, ये ट्रांसपोर्ट हुए न्यूरोहाइपोफाइसिस में थ्रू एक्सॉन्स, क्योंकि एक्चुअल में जहां बन रहा था हार्मोन वो सेल बॉडी थी, वो तो हाइपोथैलेमस में ही रहेगी, तो उसको लेके जाके जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में फेंक रहे हैं वो एक्चुअल में तो एक्सॉन्स है ना, तो इसलिए उन्होंने वर्ड लिखा है एक्सॉनली। ये बात क्लियर है? तो अब ये स्टेटमेंट
ये मैम।
Yes, ma'am.
में तुमको कंफ्यूज कर सकते हैं कि हाइपोथैलेमस से पोस्टीरियर पिट्यूटरी में थ्रू सेल बॉडी आ रहा है, एक्सॉन के थ्रू ट्रांसफर होकर आ रहा है, क्योंकि NCERT स्पेसिफिकली एक्सॉनली कहती है। क्लियर?
ये ma'am.
Now over secretion, अच्छा अब ये डिजीज बता रहे हैं पर डिजीज हमने कर ही नहीं है, तो यहाँ रीड कर ले तो कोई बात नहीं, मदद ही होगी। Over secretion of growth hormone, over secretion मतलब ज्यादा, राइट? तो ओवर सिक्रीशन जिसको नहीं पता लिख लो ज्यादा, कोई बुरी बात नहीं है अगर तुमको नहीं पता तो, it's okay, हम सब यहाँ सीख ही तो रहे हैं, right? Over secretion of growth hormone stimulate abnormal growth of the body leading to gigantism, ठीक है। तो देखो बड़ा ही छोटू सा, इसको हम करेंगे जब हम, अ, हार्मोन की गेम खेलेंगे, हम गेम में याद रखेंगे इसको, ठीक है। तो हम लोगों ने वो स्टार्ट कर दिया ना गेम खेलना, ये चैप्टर खत्म हो जाए एक बार। तो देखो जी एच है ओवर, तो क्या डिजीज होगी? जाइजेंटिज्म। कितना सिंपल सा है ये, इतने में हो गया। अगर इसी चीज को तुम कर दो लो सिक्रीशन, तो ग्रोथ हार्मोन है, लो है, तो कौन सी डिजीज होगी?
Dwarfism.
Dwarfism.
Pituitary dwarfism. Dwarfism नहीं, pituitary dwarfism, dwarfism different type की होती है, स्पेसिफिकली पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म है। क्लियर? डन? कोई किसी को डाउट?
No ma'am.
Bracket में तुम लिख सकते हो Stunted growth.
No ma'am.
ये होते हैं किलर टाइप के NCERT के नोट्स, जो NCERT देख के हम साइड में पढ़ते हैं और ऐसा हो जाता है कि क्लियर है यार, इस पैराग्राफ का सब क्लियर है, right. Next, prolactin regulate the growth of mammary glands and formation of milk in them. देखो हम पढ़ते रहते हैं प्रोलैक्टिन का काम है formation of milk in mammary gland, लेकिन हमने इस लाइन पे कभी ध्यान नहीं दिया, तो हम NCERT पढ़ते हुए ध्यान दे रहे हैं कि प्रोलैक्टिन का और भी काम है। डब्बा बनाओ यार इस पे, यहाँ ग्रोथ हार्मोन की बात खत्म हो गई है प्रोलैक्टिन पे। Prolactin regulate the growth of mammary gland also, तो मेमरी ग्लैंड की ग्रोथ में भी उसका रोल है और फॉर्मेशन ऑफ मिल्क में भी है। इतनी बात क्लियर?
Yes.
ठीक है, तो दो फंक्शन यहाँ पढ़ लिए, इतनी देर से हमने इस पे ध्यान नहीं दिया था। नाउ अरे हो गए सो गए,
मैम
हम्म।
अच्छा। Thyroid stimulating hormone stimulate the synthesis and secretion of thyroid hormone from the thyroid gland. तो TSH synthesis भी करवाता है और उसके सिक्रीशन भी करवाता है Thyroid Gland से। Adrenocorticotrophic hormone stimulate the synthesis and secretion of steroid hormones called glucocorticoids. देखो हार्मोन के नेचर नहीं मैंने तुम्हें अभी तक बताई कि प्रोटीन भी होते हैं, स्टीरॉइड्स भी होते हैं, तो जहाँ पे वर्ड आ रहा है उसको वहाँ पे याद रख लेना एटलीस्ट कि एडिनोकॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन से रिलेटेड वर्ड स्टीरॉइड हार्मोन है, ठीक है। अभी इसके बारे में पढ़ेंगे तो it's okay अगर नहीं भी समझ आ रहा तो ये वाला। LH and FSH stimulate gonadal activity and hence are called gonadotrophins. ये तो हमें पता था, हमने कल ही पढ़ा था, राइट। तो गोनाडोट्रोफिन किनको कहते हैं? LH and FSH। ये तुमको, ये तुमको पता है किसमें कंफ्यूज करेंगे? LH, FSH, progesterone, estrogen. तो याद रखना पिट्यूटरी से एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज होते हैं।
No ma'am.
क्या रिलीज होते हैं?
LH and FSH.
सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही है, इस लाइन में सिर्फ यही कंफ्यूजन होगी, इसलिए इसको अंडरलाइन करा। तो याद रख लेना कि पिट्यूटरी से सिर्फ बना लो, जब भी कोई चीज़ डिफिकल्ट लगे तो उसको हमेशा बना लो, याद रह जाती है। L H and F S H release होगा, राइट। और फिर नीचे ओवरी बना लो और ओवरी से निकाल लो प्रोजेस्ट्रॉन एंड एस्ट्रोजन। तुम बेशक लिखी हुई चीज़ भूल जाओगे, सुनी हुई चीज़ भूल जाओगे, लेकिन तुमको डायग्राम से याद रह जाएँगे, क्योंकि विजुअल is something जो चीज़ें याद रह जाती है, स्पेशली कोई डायग्राम हो, और वो भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, साइड में कोई छोटा सा बनाओ, ऐसी चीज़ें याद रह जाती है। ओके चलो, इन मेल्स, पुरुषों में L stimulate the synthesis and secretion of hormone called androgen. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि मेल में किसने स्टिमुलेट किया था, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन था जिसने स्टिमुलेट किया था एंड्रोजन की synthesis from testis. In male follicle stimulating hormone and androgen regulate spermatogenesis. तो स्पर्मेटोजेनेसिस एक तो एंड्रोजन करता है, दूसरा एफएसएच भी उसमें स्टिमुलेट करता है स्पर्म की फॉर्मेशन। अब ये ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज वाला चैप्टर है, तो वहाँ पे जाके एक बार अगर उसको पढ़ लोगे स्पर्मेटोजेनेसिस वाला प्रोसेस तो तुम्हें थोड़ा और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। महिलाओं में क्या होता है, एलएच इंड्यूस करता है ओव्यूलेशन और फुल्ली मेच्योर फॉलिकल, ओव्यूलेशन कराता है ना वो एलएच सर्ज जिसको कहते हैं, and maintain the corpus luteum. तो कॉर्पस ल्यूटियम को भी मेंटेन करता है LH, form from the remnants of the Graafian follicle after ovulation. उसके अलावा एफएसएच क्या करता है, स्टिमुलेट करता है growth and development of ovarian follicle in female. देखो ये कितनी सारी पॉइंट्स बोल दिए ना, ना साथ में, हाँ ह्यूमन रिप्रोडक्शन, सॉरी, ये इन्होंने कितने सारे पॉइंट बोल दिए ना, ये एफएसएच और एलएच का। एफएसएच और एलएच में बहुत कंफ्यूजन रहती है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सिमिलर सिमिलर साउंड करते हैं और बहुत पास पास फंक्शन होते हैं इसके। तो एक पेज लो अपने, या तो NCERT में साइड में लगा देना, मतलब मैं ऐसे करती हूँ, मुझे बहुत ऐसा लगता था, पेज ले लिया जो उस NCERT की बुक के बीच में लग जाएगा, उस पेज पे मैंने लिख लिया। तो कुछ मत करो, बहुत कॉम्प्लिकेटेड मत करो, इसको सिंपल करो। एक तरफ लिखो एलएच, एक तरफ लिखो एफएसएच, एक तरफ लिखो।
थोड़ा थोड़ा अमाउंट में साहिल सिक्रेट होता रहता है, हाँ वो स्टिमुलेट करता है उसके सिक्रीशन को, तो थोड़ा थोड़ा अमाउंट में हमेशा सिक्रेट होगा। एस्ट्रोजन और एक तरफ लिखो प्रोजेस्ट्रॉन। ओके, यहाँ लिख लो मेल और काफी स्पेस छोड़ के नीचे लिखो फीमेल। अब उनके जो फंक्शन एग्जैक्टली इस पैराग्राफ में लिखे है, कौन सा पेज नंबर है ये बच्चों?
Three thirty two.
332 exactly, कुछ एक्स्ट्रा लिखने की जरूरत नहीं है हेल्पफुल से, हेल्प बुक से, ठीक है, वो उसके चक्कर में इंपॉर्टेंट चीजें भी रह जाती है। 332 पेज नंबर पे जो लाइन लिखी है जिस हार्मोन के नीचे, वो चार्ट यहाँ लिखोगे और तुम उसको पहले याद करोगे, बाकी सब चीजें साइड में। Is it clear? Clear?
Yes ma'am.
Exactly इसको लिख लेना, सिर्फ देख के लिखना है, बस लाइन सही से लिखनी है और कुछ नहीं करना है। बहुत सिंपल है ये और बहुत ईजी हो जाएगा काम अगर इतना कर लोगे तो। जैसे L H induce ovulation, L H female में इंड्यूस करता है, पहला point induce ovulation, exactly word से लिखना उसकी, बहुत ऐसे मत लिखना it is responsible for inducing ovulation, it induce ovulation sufficient, when it लिखने की भी जरूरत नहीं है। ये पहला पॉइंट, दूसरा, तीसरा जो भी है, ये बहुत आसान नोट हो जाएगा तुम्हारा। क्लियर? समझिए?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Yes ma'am.
okay आ जाओ फिर, एनर्जी डाउन नहीं करनी है, वो तो पढ़ना है हमने। चलो आ जाओ, NCERT तो हम बहुत अच्छे से कर जाएँगे। तुम्हारे पेपर से पहले ऐसा लगेगा कि बहुत ही ऐसा लगेगा कविता की किताब है, इतनी बार अच्छे से समझी हुई है, अच्छे से समझ आ जाएगी ना तो दो तीन बार पढ़ना भी सफिशिएंट है। समझ नहीं आती है ना तब उसको दस बार पढ़ना पड़ता है, ठीक है। चलो now MSH acts on melanocyte, melanin containing cells and regulate pigmentation of the skin. ये हमें पता ही है, इंटरमीडिएट पिट्यूटरी से हुआ था। Oxytocin act on the smooth muscle of our body and stimulate their contraction. In female it stimulates vigorous contraction of uterus at the time of childbirth and milk ejection from the mammary gland. हमारे नोट्स में सब लिखा है ये। Vasopressin act mainly on the kidney and stimulate, kidney में कौन से पार्ट पे एक्ट करता है वैसोप्रेसिन? PCT, DCT?
D.
DCT.
D.
बेटा डीसीटी लिख लो, distal convoluted tubule, very good. And stimulate reabsorption of water, कहाँ है? Okay, reabsorption of water and electrolyte by the distal tubule. अच्छा लिखा है इसने, ठीक है बेटा। पानी की भी रीअब्जॉर्प्शन कराता है और इलेक्ट्रोलाइट की भी कराता है डिस्टल ट्यूब्यूल में। ट्यूब्यूल में अगर इलेक्ट्रोलाइट, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट था जिसकी रीअब्जॉर्प्शन कराई है? Sodium ion.
NaCl.
Sodium ion की रीअब्जॉर्प्शन कराता है, क्लोरीन की नहीं, right. Now thereby reduces loss of water through urine, इसी को डायूरेसिस कहते हैं, loss of water through urine. Hence it is called anti diuretic hormone, इसलिए एंटी डाययूरेटिक कहते हैं, सुसु से बचाता है हमें, कम सुसु प्रोड्यूस करता है, राइट। तो डाययूरेसिस सुसु बनाना, एंटी डाययूरेटिक उसको लॉस कर देना, उल्टा कर देना, करेक्ट। Now कौन सा ग्लैंड है?
Ma'am thyroid
Thyroid.
Thyroid front से, थायराइड जब फ्रंट से ऐसा दिखता है ना तो पीछे से पता कैसे दिखता है?
Thyroid.
ये रब्बा पिक्चर नहीं है। फ्रंट से ऐसा दिख रहा है यहाँ से, तो पीछे से अगर यही मैं बना दूँ ट्रैकिया, तो कुछ इतना ही दिखेगा, पूरा कवर नहीं करता ये इसको, ठीक है। तो जैसे अगर तुम बेलन ले लो और उसके आसपास आटा लगा लो तो फ्रंट से तो पूरा लगा दिया, पर पीछे से पूरा नहीं कवर कर रहा उसको, ऐसा छोड़ रहा है इतना रीजन। और पीछे ना इसके दो चार ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं बड़े स्पेशल, जो एक अलग कैटेगरी ऑफ ग्लैंड है which is known as
Parathyroid.
Parathyroid.
parathyroid gland. Very good, ये पता है तुम्हें, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आ जाइए फिर, ये डायग्राम लेबल करना तो आता होगा, गुड। आओ भाई Thyroid Gland पढ़ते हैं फटाफट, कल यही करा था हमने, खत्म करते हैं। Thyroid gland is composed of two lobes, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टू लोब्स है इसकी, याद नहीं रहता, फुल मत जाना, बो जैसी बनाई थी ना हमने, ऐसे वाली, टू लोब्स है इसकी, which are located on either side of the trachea.
Yes ma'am.
Trachea की इधर साइड ही तो है, एक इधर एक उधर, पर अटैच है। Both of these lobes are connected with a thin flap of connective tissue called isthmus. ये रहा इस्थमस, और क्या है ये, कनेक्टिव टिश्यू का फ्लैप है। ये क्वेश्चन आ जाएगा, फिर लगेगा कि हमने टिश्यू वाला चैप्टर तो किया नहीं था, टिश्यू वाला चैप्टर करने की जरूरत नहीं थी, इसमें भी लिखा था, ध्यान से पढ़ लेते तो, है ना, सब मिल जाता है इधर उधर ही। Now the thyroid gland is composed of follicles and stromal tissue. Stromal tissues थे ना, उसके बीच में हमारे वो बना था फूल जैसा गुच्छा, इसको हम बनाते थे फॉलिकल टिश्यू। याद आ रहा है धीरे धीरे?
Yes ma'am.
Yeah, ma'am.
तो मैं ऐसे इसीलिए बना रही हूँ ताकि तुमको धीरे धीरे याद आता रहे, ठीक है। Now each thyroid follicle, yes Pratibha very good, ये ओनली ग्लैंड है जो अपनी सिंथेसिस खुद से रखता है। यस साहिल, थायरोकैल्सिटोनिन सिक्रेट करता है, correct. Now the thyroid gland is composed of follicle and stromal tissue. Each thyroid follicle is composed of follicular cells, ये बनाए हैं, इनक्लोजिंग अ कैविटी, इनके बीच में कैविटी होती है, यहीं तो वो अपना हार्मोन सिक्रेट करते हैं बीच में कैविटी में, है ना, किया था हमने ये। These follicular cell synthesizes two hormone, दो हार्मोन बनाते हैं, जो तुमने मुझे भी मेरा नाम करेक्ट, इस पे नाम करेक्ट कराया था, तो तुमको याद रहना चाहिए, तुमने मुझे भी तो करेक्ट कराया था। टेट्राआयोडोथायरोसिन, और इसी को थायरोक्सिन कहते हैं, एंड ट्राईआयोडोथायरोनिन। अब इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो लाइन बनती है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि आयोडीन इसेंशियल है for the normal rate of hormone synthesis in the thyroid. Normal rate में अगर बनाना है ना तो आयोडीन इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि कोई तुमको क्वेश्चन में ऐसे सिचुएशन दे रहा है कि ऐसी सिचुएशन में इंसान है कि उसको बहुत ज्यादा थायराइड हार्मोन चाहिए तभी उसे आयोडीन की जरूरत है, अदरवाइज थायराइड हार्मोन ऐसे चलता है। नहीं, नॉर्मली थायराइड को काम करने के लिए आयोडीन चाहिए, नहीं तो वो हार्मोन नहीं बना सकता, उसके हार्मोन में कॉम्पोजिशन होती है थायराइड आयोडीन की, राइट। तो ये बात याद रखना, नॉर्मल रेट का अगर हार्मोन बनाना है तब भी आयोडीन चाहिए। Deficiency of iodine in a diet, मत खाओ आयोडीन, रिजल्ट इन हाइपोथायरॉयडिज्म। देखो याद रखना है, हाइपो से मतलब कम और हाइपर से मतलब ऑब्वियसली ज्यादा, है ना।
राइट। तो अगर तुम आयोडीन की कमी करोगे थायराइड हार्मोन बनेगा नहीं, तो तुम्हें हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाएगी and enlargement of the thyroid gland. तो Thyroid Gland ऐसे फूल जाता है, ठीक है, और इसको हम कॉमनली गोइटर बुलाते हैं। Thyroid Gland फूल क्यों जाता है? वो इसलिए फूल जाता है, जतिन हार्मोन के नाम है ना, टेट्राआयोडोथायरोनिन एंड ट्राईआयोडोथायरोनिन, उन हार्मोन के नाम थे ना, T three and T four, कि कितने आयोडीन मॉलिक्यूल लगे हैं। टी फोर हार्मोन में चार आयोडीन मॉलिक्यूल लगे हैं और टी थ्री में तीन आयोडीन मॉलिक्यूल।
मैम फॉलिकल्स और ये स्ट्रोमल टिश्यूज मैम कौन कौन से होते हैं?
हाँ बेटा, जो Thyroid Gland था ना, ऐसे हमने बनाया था ऐसे करके, राइट, तो उसमें सारे जो ये सेल्स पड़े हैं, ये कॉमनली जो सेल्स पड़े होते हैं इनको हम स्ट्रोमल सेल्स कहते हैं, ठीक है।
यस मैम।
इनका हार्मोन सिक्रीशन में रोल नहीं है। इनके अंदर ही आपको कुछ सेल के ऐसे गुच्छे बनते हैं जिसके सेंटर में कैविटी होती है खाली और आसपास सेल ऐसे अरेंज होते हैं, ऐसे ग्रुप बना के बातें मार रहे हैं। ये वाले सेल है हमारे फॉलिकल सेल्स, ये हार्मोन सिक्रीट करते हैं। और कहीं कहीं बीच में तुमको कुछ और सेल्स भी बनेंगे जिसको सी सेल्स बुलाते हैं, ठीक है। तो हार्मोन सिक्रीट फॉलिकल सेल्स करते हैं और सी सेल्स करते हैं। क्लियर?
Yes ma'am.
हाँ साहिल, दैट्स करेक्ट। हाँ ये साहिल बिल्कुल तभी बनेगा। तो देखो, अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन थी जो यहाँ लिखी है क्योंकि ये एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। हाइपोथायरॉयडिज्म हुआ, यहाँ लिख रही हूँ, साइड में लिख लो नोट्स आराम से। थायराइड कम, कम बना, क्यों कम बना? बिकॉज आयोडीन डेफिशिएंसी है शरीर में, नहीं खा रहे हो तुम आयोडीन, नमक नहीं खा रहे हो नलायक हो, थायराइड हो गया कम, तो तुमको कैसी कंडीशन होगी? हाइपोथायरॉयडिज्म, ठीक है। ये चीज ना Thyroid Gland रियलाइज कर लेता है कि यार थायराइड हार्मोन कम बन रहा है, तो उसके जो सेल्स होते हैं ना वो पॉलीफ्रेट करने लग जाते हैं, थोड़े थोड़े और पॉलीफ्रेट करने की कोशिश करते हैं और ज्यादा अपने ऊपर स्ट्रेस लेके ना प्रोडक्शन करने की कोशिश करते हैं थायराइड हार्मोन की, लेकिन हो नहीं पाती क्योंकि आयोडीन नहीं आ रहा। तो वो मेहनत पूरी कर रहे हैं लेकिन आयोडीन नहीं आ रहा, इसलिए प्रोडक्शन हो नहीं पाती। तो वो और इतनी मेहनत करने की वजह से उनके अंदर स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से आपको दिखती है क्या, बहुत आराम से यहाँ पे एक लाइन लिखी है, enlargement of the thyroid gland. तो इसी वजह से एनलार्जमेंट होती है Thyroid Gland की, कि Thyroid Gland बेचारा कोशिश कर रहा है तुम्हारी मदद करने के लिए लेकिन कुछ कर नहीं पा रहा है, और इसी को हम बोलते हैं गोइटर। गोइटर बहुत खतरनाक चीज़ है, ऐसे गला फूल जाता है पूरा। आयोडीन की डेफिशिएंसी हटा दो तो ठीक हो जाएगा। हाँ, आयोडीन की कमी से ही हो रहा है क्योंकि आयोडीन नहीं है तो थायराइड हार्मोन काम कर रहा है। देखो थायराइड हार्मोन के काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं थी Thyroid Gland की, Thyroid Gland बहुत मेहनत से काम कर रहा है, तुमने आयोडीन देना बंद कर दिया तो वो कैसे काम करे? इट्स लाइक मैं कुकिंग कर रही हूँ किचन में, मैं आराम से कुक कर सकती हूँ, लेकिन तुम मुझे सब्जी दे ही नहीं रहे हो, अब मैं चाकू से के हाथों को काटूँ अपने, तो इस वजह से मैं बहुत परेशान हूँ, मैं पूरे किचन में परेशान घूम रही हूँ, मैं क्या करूँ क्या करूँ, मुझे खाने के लिए दे तो मैं बना दूँ उसे, मैं अच्छे से काम कर रही हूँ लेकिन मेरे को रिसोर्स नहीं मिल रहा है। सिमिलरली Thyroid Gland अच्छे से काम कर रहा है लेकिन आयोडीन नहीं मिल रहा, तब होता है गोइटर। समझ आई?
Yes ma'am.
Okay खुशी, घेंगा, घेंगा बोलते हैं, अच्छा मुझे पता नहीं है। चलो हिंदी में, अरे तेरा गला तो अभी भी बहुत बैठा है, ध्यान रख बेटा अपना, तो ठीक ही नहीं हो रही।
मैम हिंदी में।
तुम काफी बच्चे हमारे अस्मिता को भी टाइफाइड हो रखा है, बेटा थोड़ा ध्यान रखो अपना, है। चलो डन। तो यार
मैम हम बीमार नहीं होते, हम हिमाचलियों को नजर लग जाती है।
ओ हो हो हो, नजर उतारो उसकी। <laughs> अच्छा ओहो साहिल you also, हाँ नजर तो यार मेरी मम्मी अभी नहीं उतारती मेरी, भड़क जाती हूँ।
मैम मेरा भी गला ही खराब है।
ध्यान रखो अपना, ठीक है। तो मैं इतना डिटेल में तुमको क्यों बताया, क्योंकि ना ये क्वेश्चन ना बड़े ही खराब तरीके से पूछते हैं। मैम आयोडीन का अमाउंट वैसे इतना ज़्यादा बॉडी में होता नहीं, क्योंकि जनरली आयोडीन हम उससे लेते हैं, अ, क्या कहते हैं, नमक से। पर हाँ अगर होगा तो हाइपरथायरॉयडिज्म तक तक तो नहीं जाता, तो उसकी डेफिशिएंसी से ही डिजीज़ है। अभी टॉक्सिसिटी तो नहीं देखी है मैंने आयोडीन की, एक बार देख के बताऊँगी, वैसे मैंने नहीं पढ़ी कहीं टॉक्सिसिटी आयोडीन की, देखती हूँ अगर आता है तो। तो याद रखना आयोडीन की कमी से गोइटर हुआ है, ठीक है। खाने में आयोडीन आ जाएगा ना उस इंसान के, गोइटर ठीक हो सकता है। तो गोइटर डेडली नहीं होता, अनट्रीटेबल ऑब्वियसली कोई भी चीज़ डेडली होती है, राइट। तो गोइटर ही था जो यूएस में हो रहा था, उसके बाद नमक में आयोडीन मिलाना कंपलसरी कर दिया था। Now hypothyroidism during pregnancy, देखो हाइपो कम, थायराइड हार्मोन की कम, ड्यूरिंग अगर प्रेगनेंसी हो जाए, cause defective development and maturation of the growing baby leading to stunted growth, cretinism. देखो अब ये ना बड़ा ही, हाँ हाइपर वाले केस में और भी बहुत चीज़ें होती है, Thyroid Gland बहुत कुछ कर रहा है ना, इसलिए हमें स्पेसिफिकली पढ़ना पड़ेगा ये क्या मेंशन कर रहे हो। होता बहुत कुछ है, NCERT में कम लिखा है, शुक्र मनाओ, Thyroid Gland रुला देता है मैं पोस्ट ग्रेजुएशन में। ये देखो हाइपोथायरॉयडिज्म अगर एक प्रेग्नेंट लेडी को हो जाए, किसी की भी प्रेगनेंसी होती है सबसे ज़्यादा थायराइड टेस्ट होते हैं उसके, तो अगर उसको हाइपोथायरॉयडिज्म है, थायराइड हार्मोन उसके अंदर नहीं बन रहा, what ever reason is, hypothyroidism होगी, उस केस में जो बच्चा है ना उसमें डिफेक्टिव ग्रोथ हो सकती है, उसकी डेवलपमेंट और मैच्योरेशन में डिफेक्ट आ सकता है, ठीक है। किस तरीके का डिफेक्ट आ सकता है, इस तरीके का डिफेक्ट आ सकता है कि जो ग्रोथ है बच्चे की वो स्टंटेड हो जाए। देखो ऊपर भी लिखा था ना स्टंटेड ग्रोथ, जब हमने वो करा था, क्या कहते हैं, ड्वार्फिज्म, पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म, वहाँ पे भी लिखा था स्टंटेड ग्रोथ।
हार्मोन।
तो देखो कितना खतरनाक वर्ड है, स्टंटेड ग्रोथ किसी को हो रही है क्योंकि उसकी पिट्यूटरी में प्रॉब्लम थी, यहाँ स्टंटेड ग्रोथ हो रही है क्योंकि Thyroid Gland की कमी हो गई है, क्योंकि पिट्यूटरी भी ग्रोथ से रिलेटेड है, थायराइड हार्मोन भी ग्रोथ से रिलेटेड है, राइट। तो आपको ना डिजीज के सिम्टम बहुत पास पास दिखेंगे, तो हमेशा बहुत ध्यान से पढ़ना है किसी डिजीज को, एक पे कभी कंक्लूड नहीं करना है कि यही डिजीज है, तीन चार लाइनें होनी चाहिए और होती है क्वेश्चन में। सो स्टंटेड ग्रोथ हो जाएगी बेबी की, तो जब बच्चे की स्टंटेड ग्रोथ हो रही है because of what, thyroid की कमी से, उसको हम कहते हैं cretinism. NEET loves this term cretinism. वो ड्वार्फिज्म, पिट्यूटरी ड्वार्फिज्म, क्रिटिनिज्म के साथ बहुत खेलते हैं क्योंकि फर्क नहीं पता होता लोगों को।
हाँ बिल्कुल, और बच्चों में होता है क्रिटिनिज्म, देखो बच्चे में होगा, बेबी के अंदर होगा, राइट। Now mental retardation भी आ जाएगी, very serious condition, low intelligence होगी उसमें, low intelligence quotient and abnormal skin भी हो सकती है। नहीं बेटा, जहाँ पे उसने बेबी वर्ड यूज कर दिया ना, ग्रोइंग बेबी लिखा है ना, तो जहाँ पे वर्ड बेबी आ गया that means बच्चा पैदा हो चुका है। उससे पहले हम फीटल, तो ना-, नाइन मंथ तक जब बेबी वूब में है तो हम फीटल कहते हैं। हमें पता भी नहीं चलेगा कि उसकी ग्रोथ में कुछ फर्क है, क्योंकि एक्चुअल ग्रोथ तो बेबी के बाहर आने के बाद होगी, राइट। तो क्रेटिनिज्म आपको छोटे बच्चों में दिखाई देगा, वन ईयर की एज के अंदर वालों में, ठीक है। लो इंटेलिजेंस क्वार्टन होगा, एबनॉर्मल सी स्किन होगी उनकी, अजीब सी पिगमेंटेशन होगी, डेफ म्यूटिज्म हो सकती है उनमें, हो सकता है डेफ हो, बहुत सारे हो सकते हैं, right. Now in adult women, वो कह रहे हैं एक तो प्रेगनेंसी था, दूसरा in adult women fetal embryonic condition are the same term or not? Hmm, fetal embryonic, हाँ, एम्ब्रियोनिक कंडीशन, एम्ब्रियोनिक कंडीशन होगी साहिल जब जाइगोट बना, जाइगोट फेलोपियन ट्यूब से तैर रहा है और यूट्रस में जाके अभी इम्प्लांट हो रहा है, एक महीने तक उसकी इम्प्लांटेशन बहुत अच्छे से अंदर जा रही है, तो मैं तब एम्ब्रियोनिक स्टेट कहूँगी। फिर उसके बाद जब बच्चे के ऑर्गन बनने स्टार्ट हो गए तब मैं टर्म फीटल यूज करूँगी। तो एग्जैक्टली सेम नहीं है, एम्ब्रियोनिक और अर्ली है, फिर फीटल आती है और फिर बेबी वर्ड यूज करते हैं। Okay, now in adult women hypothyroidism may cause menstrual cycle to become irregular. अब कोई वुमेन एडल्ट है, जैसे मैं हूँ, तो अगर मुझमें हाइपोथायरॉयडिज्म होगी तो मेरी मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो जाएगी, मतलब ऐसे मंथ में एक बार आनी चाहिए पर उल्टे सीधे टाइम पे आएगी। Due to cancer in the thyroid gland, ये बहुत सारी डिजीज एक साथ बता रहे हैं। PCOD is a different condition, Sahil वो ओवरी से रिलेटेड है, ठीक है। Due to cancer in the thyroid gland, अब देखो यहाँ पे बहुत सारा थायराइड हो गया है ना, तो देखना सबसे पहले उसने बात की थी डिजीज ऐसी तंग करती है गोइटर की, फिर उसने बात करी किसकी, किसकी बात करी,
Cretinism,
हम आगे प्रेगनेंसी वाले केस में, और प्रेगनेंसी में हमने बात कर दी क्रिटिनिज्म की, राइट। उसके बाद हमने बात करी अडल्ट वुमेन की,
mental retardation,
नहीं बेटा क्रिटिनिज्म का फीचर था वो, है ना। अडल्ट वुमेन की हमने बात कर दी थी, हाइपोथायरॉयडिज्म का फीचर था वो, अ, मेंटल रिटार्डेशन। अडल्ट वुमेन की बात कर रहे हैं हम अब, वो बच्चे में होना था। अडल्ट वुमेन में मेंटल रिटार्डेशन नहीं होगी, मेंटल ग्रोथ हो चुकी है मेरी, ठीक है। अब मैं जितना खिसकना मैं खिसकी हूँ, इससे ज्यादा कुछ नहीं होने वाला नेचुरली, राइट। तो अडल्ट वुमेन में मेंस्ट्रुअल साइकिल में पंगे आएँगे। Now deficiency in iodine in our diet result in hypothyroidism in, अरे तो पढ़ लिया, कहाँ है हम, ये due to cancer of the thyroid gland, यहाँ से पढ़ना है, और due to development of nodules of the thyroid gland. देखो एक तो कैंसर है कि Thyroid Gland के सेल बढ़ते चले जा रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं।
या फिर उसमें नोड्यूल्स बन गए, कुछ पार्ट में बढ़ गया, जैसे ट्यूमर हो जाना, नोड्यूल और ट्यूमर ऑलमोस्ट सेम टर्म है, ठीक है। तो एक्चुअली किसी स्ट्रक्चर में पहले ट्यूमर होता है, वो कैंसर में चेंज हो सकता है, देयर इज ऑलवेज पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो ट्यूमर के बाद कैंसर आता है। नाउ अगर थायराइड में कैंसर है या फिर Thyroid Gland में ट्यूमर तुम्हें नोड्यूल से दिख रहे हैं, the rate of synthesis and secretion of the thyroid hormone are is increase to abnormal high level leading to condition of hyperthyroidism. वो कह रहे हैं Thyroid Gland के जो सेल्स थे बढ़िया काम कर रहे थे, लेकिन वहाँ पे जो फॉलिकुलर सेल्स है उनमें यार म्यूटेशन हो गई, उनमें कैंसर हो गया या फिर वो ट्यूमर बन गए। पहले दस सेल थे जो थायराइड हार्मोन बना रहे हैं, अब सौ सेल बना रहे हो, ऑब्वियसली थायराइड हार्मोन की सिक्रेशन बढ़ी ना, ऐसी कंडीशन को हाइपरथायरॉयडिज्म कहते हैं और ये पूरी बॉडी पे इफेक्ट डालती है, ठीक है, क्लियर। तो ये वाले हाइपो थे। तो आपसे ये चैप्टर मेहनत कराएगा, आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन आई एम टेलिंग यू किसी भी हेल्प बुक से इंफॉर्मेशन निकालने से पहले जितनी NCERT में लिखी है उतनी याद हो जाए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्रिटिनिज, क्रिटिनिज्म पे तुमको किसी भी हेल्प बुक में तीन पेजेस मिल जाएँगे, लेकिन तुमको सब याद नहीं रहेगा, तुम इंसान हो। तो जितनी NCERT में लिखी है पहले वो लाइन्स याद करना, उसके बाद एक्स्ट्रा लिखना, ठीक है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी इतनी इन्फॉर्मेशन है, तुम बाहर क्यों जा रहे हो, राइट। समझ आई बात?
Yes, ma'am.
Yes ma'am.
तो इससे नोट्स बनाना, इस चैप्टर के नोट्स इससे बनाओ और इस चैप्टर के नोट्स जरूर बनाना, नहीं तो ये चैप्टर तुम्हें बावला कर देगा।
Yes, ma'am.
ये अप्रैल में रिवाइज नहीं हो पाएगा बिना नोट्स के, I am telling you, उस टाइम पैनिक में होंगे हम सब, तो नहीं हो पाएगा, बना लेना अभी, अभी बहुत टाइम है, इतना टाइम है कि तुम प्रिपेयर हो सकते हो। Now thyroid hormone play an important role in the regulation of basal metabolic rate. ये थायराइड के फंक्शन बता रहा है अब हमें, ठीक है, थायराइड हार्मोन के ओवरऑल फंक्शन। तो हम तो पढ़ ही चुके हैं, बीएमआर को रेगुलेट करता है ये, याद है तुमको, बीएमआर लिख लो साइड में, BMR.
Yes, ma'am.
दूसरा, these hormone also play support the process of red blood cell formation, ये नहीं पढ़ा था हमने शायद, तो लिख लो वहाँ पे। आरबीसी की फॉर्मेशन में भी मदद करता है, कैसे जानने की जरूरत नहीं है, ये जो इतना कुछ जान रहे हो बहुत है ना, इसे याद कर लेना, ठीक है। Thyroid hormone control the metabolism of carbohydrate, protein and fat. तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट की मेटाबॉलिज्म में भी इसका रोल है, राइट। उसको ब्रेक कराता था ताकि ग्लूकोज का लेवल इंक्रीज हो जाए, ताकि ग्रोथ में मदद हो, ठीक है। तो उनकी मेटाबॉलिज्म में फंक्शन करता है ये, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये। फंक्शंस वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और डिजीज वाली लाइन भी। Maintenance of water and electrolyte balance is also influenced by thyroid hormone. भाई ये इसको भी मेंटेन कर रहा है, बहुत बढ़िया है। तो वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए हम एक और वर्ड यूज करते हैं, क्या? Osmolarity of body. Osmolarity of body का सिंपली मतलब होता है वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट, जैसे sodium, potassium ion, electrolyte balance in body. ये एक ही वर्ड है, देख रहे हो तुम। तो वो तुमको इतनी लंबी लाइन देने की वजह से, देने की बजाय तुमको छोटा सा लिख देंगे। ऑस्मोलैरिटी ऑफ बॉडी में कोई फंक्शन है थायराइड का, यहाँ नहीं लिखा ना, इनडायरेक्टली लिखा है, तो इसको लिख लो नीचे मॉडिफाई करके, ये लाइन भी पूछी जा सकती है। क्लियर?
नहीं समझ आया?
You ma'am.
Thyroid gland also secrete a protein hormone called thyrocalcitonin. अब आ गया Thyroid Gland में जो सी सेल थे, याद है तुमको सी सेल्स बनाए थे पीछे जतिन, तो जो सी सेल थे वो भी एक हार्मोन सिक्रीट करते हैं और उस हार्मोन का नाम क्या है? थायरोकैल्सिटोनिन, टीसीटी। और ये क्या करता है? ये रेगुलेट करता है ब्लड कैल्शियम लेवल। तो ये करता है क्या है basically? Increases blood calcium level in body, increase ही करता है I think. अभी पहले पैराथायरॉइड से मुझे याद आ जाएगा इन केस अगर कुछ ऐसा है तो। तो ये इंक्रीज, रुक जा यार एक बार मुझे पैराथायरॉइड देखने दो, मुझे उसको देख के याद आता है, रुक जाना, इसको छोड़ देना यार यहाँ पे, let me check. तो ब्लड कैल्शियम लेवल को रेगुलेट करने में मदद करता है थायरोकैल्सिटोनिन, पैराथायरॉइड के साथ मिलके काम करते हैं एक तरह से, ये एक दूसरे के एंटागोनिस्ट है। चलो आगे चलूं।
Yes, ma'am.
हाँ वो या तो पैराथायरॉइड है या थायराइड है, इसलिए ना। हम्म, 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 हम्म। कहाँ है हम लोग? चलो भाई, और इतनी सारी प्रेजेंटेशन हो गई है। आओ भाई पैराथायरॉइड हार्मोन आइए। तो यहाँ था Thyroid Gland, पीछे आते हैं फ्लैप की तरफ। चार ऐसे नोड्यूल पड़े हैं यार, सिंपल से ऐसे याद करो, और चार नोड्यूल है, उन्हें कुछ नहीं करना है, उन बेचारों ने बड़ी शराफत से एक हार्मोन सिक्रीट कर देना है। इस ग्लैंड को हम बोलते हैं Parathyroid Gland, ठीक है, इन चारों नोड्यूल्स को। एक मिनट, आ जाओ। चलो यार, फिर NCERT होगी यहाँ पे से। पीनियल खत्म, पीनियल याद है? बताओ भाई जल्दी।
Yes, ma'am.
Ma'am.
Hypothalamus खत्म, पिट्यूटरी खत्म,
Yes ma'am.
Yes, ma'am.
Pituitary खत्म,
Yes, ma'am.
Thyroid खत्म,
Yes, ma'am.
Thyroid खत्म, पैराथायरॉइड करें, दो मिनट का काम है,
Yes ma'am.
Yes, ma'am.
बहुत ज़्यादा है भी नहीं। थायराइड से कितने हार्मोन रिलीज हुए हैं बताना जरा,
M two.
मेरे शिकंजे में नहीं आए तुम, ठीक है। पैराथायरॉइड कितने नोड्यूल है?
Four.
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 Four, ठीक है, गुच्चू पुच्चू से स्ट्रक्चर बने दो, चार, हे भगवान बहुत बढ़िया। क्या सिक्रेट करते हैं?
हार्मोन। अबे क्या बे, यहाँ लिखा नहीं दिखता तुमको, देख के चीटिंग करनी नहीं आती। पैराथॉर्मोन सिक्रेट करते हैं, उसको पीटीएच भी बोलते हैं, ठीक है। पीटी करने नहीं जाना, पीटीएच नाम है उसका। इसी का दूसरा नाम है कॉलिप्स हार्मोन। इतने चालाक है ना ये, तुमको पैराथॉर्मोन नहीं देंगे, वो तो तुमको पता है, कॉलिप्स हार्मोन देंगे। भूलना नहीं है, अंडरलाइन करो इसको, जज्बातों से खेलते हैं क्या। हाँ ठीक है, वो डिक्रीज करता है फिर। <laughs> ठीक है बेटा, ये मैडम को इसी को देखकर याद आता है। लिख लो फिर, कौन सा हार्मोन कर रही थी मैं, हाँ क्या नाम था, थायरोकैल्सिटोनिन क्या करता है, कैल्शियम डिक्रीज इन ब्लड। अरे बिल्कुल होता है एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट का क्या मतलब है,
Opposite.
और
Opposite.
Opposite.
Antagonist होता है ये किसके, पैराथायरॉइड के, पैराथॉर्मोन के, राइट। तो पैराथॉर्मोन क्या करता होगा फिर, कैल्शियम लेवल ब्लड में
Increase.
Increase in blood, हाँ खून में कैल्शियम बढ़ाता है। कैल्शियम का मेन सोर्स आपकी बॉडी में क्या है,
मिल्क.
तेरी बॉडी में मिल्क की प्रोडक्शन होती है।
Bone.
बेटा तेरी बायो खराब है या दिमाग खराब है, जल्दी बता।
Bone. Parathyroid gland.
अच्छा अगर मैं तुमको क्वेश्चन पूछ के थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँ तो तुम तो <laughs> डोनाल्ड ट्रंप का नाम भी ले दोगे ना। बोलते ही चले जाते हैं, <laughs> बोलते ही चले जाते हैं। एक सेकंड, क्या सांस लेने दो, अभी मत बनना। हाँ हाँ ले रही हूँ चाय, अभी मत बनना मम्मी, ठीक है। Yes, so main source of calcium, मैंने ये नहीं बोला कहाँ से लेते हैं, मैंने कहा मेन सोर्स ऑफ कैल्शियम क्या तुम्हारे शरीर में, हड्डियाँ, हड्डियाँ तुम्हारी, ठीक है, वो टूटेगी तुम्हारी, ठीक है। तो कैल्शियम का मेन सोर्स वो है, calcium phosphate and calcium carbonate से आपकी हड्डियाँ बनी होती है। कि किसका माइक ऑन है, जिसका माइक माइक ऑन होगा वो पढ़ाएगा, मैं नहीं पढ़ा रही। <laughs> तो पैराथॉर्मोन क्या करता है, आपकी बॉडी में कैल्शियम का लेवल इंक्रीज करता है। बेटा कैसे करेगा, कैल्शियम है कहाँ पर शरीर में, हड्डियों में, तो क्या करेगा, मेरे शरीर में हड्डियों में कैल्शियम है, मैं कोई एक्टिविटी कर रही हूँ, मेरे शरीर में खून में कैल्शियम की कमी हो गई है, ध्यान से सुनो, कैल्शियम की कमी हो गई है, तो अगर मेरे ब्लड को कैल्शियम चाहिए और मेरे पास आसपास कोई कैल्शियम सोर्स नहीं, मुझे थोड़ी रियलाइज होगा, मेरी बॉडी को रियलाइज हुआ है। कृतिका माइक बंद कर दे, भगा दूँगी मैं तुझे। तो अगर मेरे ब्लड को कैल्शियम चाहिए तो क्या करेगा, किससे ढूंढेगा, किससे मांगेगा, कैल्शियम के सोर्स से। कौन है कैल्शियम का सोर्स, हड्डियाँ।
बोन से।
Bone.
हड्डियाँ तोड़ेगा नहीं, उसके पास नहीं है हथौड़ा, तो क्या करेगा, उसको डिजोल्व करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो हड्डियों को थोड़ा थोड़ा डिजोल्व, इसलिए अगर कैल्शियम की करी-, कमी शरीर में हो जाए तो हम कहते हैं ना हड्डियाँ वीक हो जाती है। कैसे वीक हो जाती है? क्योंकि हमारा ब्लड हड्डियों से कैल्शियम लेने लग जाता है, इसलिए वीक हो जाती है, ठीक है। सो अगर हम कैल्शियम उसको अच्छे से देंगे, ब्लड में अच्छा कैल्शियम का अमाउंट होगा तो बोन से कैल्शियम का अपटेक नहीं होगा, राइट। Now osteoporosis बहुत सीवियर कंडीशन है, वहाँ पे नहीं गई हम, ये नॉर्मल कंडीशन बता रही हूँ मैं तुझे। नॉर्मली कैल्शियम की कमी हो जाए शरीर में तो होता रहता है बॉडी में। तो क्वेश्चन है पैराथॉर्मोन का टारगेट साइट क्या है? तो पैराथॉर्मोन की टारगेट साइट है क्या? बोन के सेल्स। तो बोन में डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स होते हैं, पता है आपको? पता है कि नहीं? बहुत बढ़िया, बोलना बंद कर दोगे? हैं, नहीं बताओगे? अच्छा, जितना आज चैट में तुम एक्टिव हो ना, मुझसे भी बोलना। देखो हड्डी में डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स होते हैं भाई। हमने बोन का पार्ट नहीं करा तो चलो तुमको बहुत डिटेल में ना पता हो, लेकिन एक कर लेते हैं, इतनी कौन सी बड़ी बात है। ये देखो बोन में एक सेल है जिसका नाम है ऑस्टियोब्लास्ट। तो जब तुम्हारी हड्डियाँ बड़ी हो रही है, जब छोटे बच्चे से बड़े हो रहे हैं, अभी हो ही रहे हो तुम बड़े, तो जो सेल्स तुम्हारी बोन्स को बड़ा कर रहे हैं, ठीक है, सेल्स के साइज को इंक्रीज कर रहे हैं, उसकी ग्रोथ भी बढ़ा रहे हैं, उसकी हाइट भी बढ़ा रहे हैं, नए सेल्स बना रहे हैं, तो वो वाले सेल्स को हम कहते हैं osteoblast. They are like blasting everywhere, वही होता है ना, एकदम एनर्जेटिक है। तो ऑस्टियोब्लास्ट वो सेल्स हैं जो आपकी बोन की ग्रोथ करवाते हैं। फिर जो बोन की ग्रोथ हो गई है, अब एक टाइम के बाद नहीं होती ना, हाइट नहीं बढ़ती, जितना मर्जी लटक लो, है ना, ऐसे पकड़ के मैं तुमको खींच लूँ, हाइट तो नहीं बढ़ेगी। तो वो जो सेल्स अब मेच्योर हो चुके हैं बोन के, अब वो आगे नहीं डिवाइड होकर तुम्हारी हाइट बनाने वाले हैं, उन सेल्स को हम बोलते हैं ऑस्टियोसाइट। तो दो सेल हमने कर लिए बोन के, एक ऑस्टियोब्लास्ट जो ब्लास्टिंग मूवमेंट में है, बिल्कुल तुम्हारी बोन्स की ग्रोथ करा रहे हैं, फिर है ऑस्टियोसाइट जो एक जगह देख के टिक के बैठ गए कि बस और ग्रोथ नहीं करानी, इन्हें हम कहते हैं मैच्योर बोन सेल्स। और तीसरे सेल है, हाँ साहिल शांति शांति रख भाई, तीसरे सेल है हमारे पास ऑस्टियोक्लास्ट। क्लास्ट होता है ना, आप किसी के साथ क्लैश करते हो तो क्लैश से क्लास्ट याद रखना। ऑस्टियोक्लास्ट वो सेल है जो बोन को तोड़ते हैं। देखो बोन ऐसे एक बड़े बड़े पत्थर जैसे होते हैं, लेकिन उनकी एक पर्टिकुलर शेप होती है, ऑस्टियोक्लास्ट की वजह से है। वो एक पर्टिकुलर शेप देती है बोन को, तो बोन को इस तरीके से कट कर देती है ये वाले सेल्स कि बोन की एक पर्टिकुलर शेप होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। और अगर मेरे ब्लड में खून की कमी है तो ये ऑस्टियोक्लास्ट ही है जो एक्टिवेट होके बोन्स को डिजोल्व करेंगे और कैल्शियम को ब्लड में रिलीज करेंगे। तो टारगेट साइट कौन सी हुई पैराथॉर्मोन की? तो पैराथॉर्मोन, ध्यान से सुनो, कोई बात नहीं, नहीं क्लिक हुआ। ये देखो पैराथॉर्मोन क्या करता है, इंक्रीज कैल्शियम इन ब्लड। कैसे इंक्रीज करेगा calcium in blood? By dissolving bone. तो बोन डिसॉल्व करने के लिए कौन सा सेल रिस्पॉन्सिबल है?
ऑस्टियोक्लास्ट।
ऑस्टियोक्लास्ट। तो पैराथॉर्मोन क्या करता है? Yes, activate osteoclast, right, clear?
Yes ma'am.
तो ये बोन को शेप भी देते हैं, उसको खा जब खा जाते हैं और कैल्शियम का लेवल ब्लड में इंक्रीज करते हैं। कैल्शियम का लेवल ब्लड में इंक्रीज होने को हम क्या बोलते हैं? When calcium is more in blood then we call it hypercalcaemia. बहुत पसंद है ये टर्म नीट को। हाइपर मतलब ज्यादा, कैल्शियमिया मतलब कैल्शियम। तो किस हार्मोन की वजह से हाइपर कैल्शियमिया हो गया तुम्हारी बॉडी में? किस हार्मोन की वजह से?
Parathormone.
पैराथॉर्मोन। तो पैराथॉर्मोन के साथ ये वर्ड आएगी कि parathormone are hypercalcaemic in nature. Got it?
Yes ma'am.
समझ आ रहा है धीरे धीरे? टूट गए?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, क्योंकि ये टॉपिक बहुत डिटेल के है। एक तो हमारे पास इतना टाइम नहीं है, उतना इतना डिटेल में पढ़ के भी पागल हो जाओगे, उतनी मेहनत फिजिक्स केमिस्ट्री में कर लो तो बेहतर है। Okay ma'am, ma'am that's very tricky Shivani, class के बाद मुझे एज बताना अपनी। नहीं, अगर जो मसल है उनके पास अपना कैल्शियम का स्टोर है ना, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो उनके पास अपना कैल्शियम का स्टोर है, राइट? तो उनका कैल्शियम का स्टोर इतनी जल्दी इफेक्ट नहीं होता ब्लड के अंदर कैल्शियम पे, वो डिपेंडेंट नहीं है ब्लड पे, उनके उन्होंने अपना अपने पास ही रखा हुआ है, उस पर इतना फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन बाकी एक्टिविटी पे डेफिनेटली फर्क पड़ेगा। न्यूरॉन्स होते हैं, याद है तुमको? न्यूरॉन्स सिग्नल जब देते थे, एसिटाइलकोलिन रिलीज कर रहे थे सिनेप्सिस में, तो किस आयन के आने की जरूरत थी उनके अंदर?
Calcium.
Calcium.
Calcium. तो इसका इफेक्ट न्यूरोनल के ऊपर जरूर पड़ेगा, इसलिए तो बॉडी वेट नहीं करती है कि तुम दूध पियो और कैल्शियम आए। वो कहती है मैं खुद बढ़ा लूँगी, मैं हड्डियाँ तुम्हारी हड्डियाँ तोड़ लूँगी, लेकिन भगवान के लिए न्यूरल कंडक्शन में पंगे नहीं चाहिए, राइट? चलो एनीवेज कम बैक। ओके, अब देखो, अब ये वाली स्लाइड बहुत प्यार से समझ आएगी, कुछ भी नहीं है इसमें, ध्यान से देखना जो लिखा है सब कुछ इसी में है। पैराथॉर्मोन, ये पैराथ ग्लैंड है, Parathyroid Gland है, इसने पैराथॉर्मोन सिक्रीट किया है, पैराथॉर्मोन नाम है उसका, पीटीएच या उसे कॉलिप्स हार्मोन भी कहते हैं। ये कैल्शियम का लेवल बॉडी में इंक्रीज करता है। सिंपल क्वेश्चन यहाँ से आएगा। फिर इसकी टारगेट साइट क्या है? इसकी टारगेट साइट है ऑस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी को ये प्रमोट करते हैं, कहते हैं काट डाल सारी बोन्स को तो कैल्शियम रिलीज कर, और कैल्शियम को हमें सूसे से बाहर जाने में निकालना है, अ, मतलब बचाना है, तो ये क्या करते हैं, ये पीसीटी पे जाते हैं। याद रखना पीसीटी पे गए हैं, डीसीटी पे नहीं गए। अब जिसने यूरिन वाला चैप्टर लगाया था उसको मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था कि पीसीटी में होती है कुछ एब्जॉर्प्शन, जैसे कि ग्लूकोज की हो जाती है, जैसे कि कैल्शियम की हो जाती है, जैसे कि पानी की हो जाती है, कुछ कुछ चीज़ों की रीअब्जॉर्प्शन होती थी, याद है तुम्हें?
सिर्फ पीसीटी में होती थी, ठीक है।
Yes ma'am.
तो पीसीटी में ये क्या करते हैं, ये इंक्रीज कर देते हैं रीअब्जॉर्प्शन ऑफ क्या कहते हैं, sorry, calcium and magnesium. Actually calcium magnesium साथ में जाते हैं, इनको है दोस्ती, ठीक है, ये राम लखन है हमारे। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों की करते हैं, तो मैग्नीशियम भी यहाँ मेंशन कर लो जब पढ़ ही रहे हो तो, क्या दिक्कत है। और ये क्या करते हैं, they promote release from kidney calcitriol. Calcitriol is another hormone, ये सिक्रीट करती है किडनी। सो किडनी से एक हार्मोन निकलता है जिसे कैल्सीट्रायोल कहते हैं, which is a modified form of vitamin D. तो विटामिन डी की एक मॉडिफाइड फॉर्म होती है कैल्सीट्रायोल, जो किडनी सिक्रीट करती है। तो इसको भी ये इसकी स्टिमुलेशन कराते हैं पैराथॉर्मोन। इतनी बात क्लियर, तीन फंक्शंस क्लियर अभी तक? दो तो किडनी से रिलेटेड है, एक हड्डी से रिलेटेड है। बोन्स की ये डिसोल्यूशन करवाएँगे, किडनी से ये कैल्शियम और मैग्नीशियम रीअब्जॉर्प्शन कराएँगे, और किडनी को बोलेंगे हार्मोन रिलीज कर कैल्सीट्रायोल। क्लियर?
Yes ma'am.
आगे आ जा। अब देखो ये बच्चे ऐसे कैल्सीट्रायोल में क्या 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 किया, रुक जा बता रही हूँ, टेंशन के लिए रहे। ये देख कैल्सीट्रायोल, हमें कुछ नहीं करना है, हमें बेसिकली कैल्शियम ही लाना है ना खून में। तो कैसे लाओगे? एक तो तुमने हड्डी से निकाल लिया, दूसरा मेरे पेट में खाना है, मेरे पेट के खाने में जितना कैल्शियम है, हे भगवान जी उसको निकाल के खून में ले आओ, तो भगवान कहेंगे मैंने उसके लिए हार्मोन बनाया, मेरा क्यों दिमाग खा रही है, ठीक है। तो वो हार्मोन करेंगे, खाने से ले लेंगे, एक उन्होंने जाते हुए यूरिन से ले लिया और एक बोन से ले लिया। बोन से लिया तो हमने बोन का फंक्शन पढ़ा, यूरिन से लिया तो हमने अभी पीसीटी में पढ़ा कि मैग्नीशियम और कैल्शियम की रीअब्जॉर्प्शन होती है। थर्ड हम खाने से लेते हैं, खाने से कैसे लेते हैं कि किडनी जो है, यहाँ बना लो अपनी प्यारी सी किडनी, किडनी ने रिलीज किया कौन सा हार्मोन?
Calcitriol.
Calcitriol.
कैल्सीट्रायोल। कैल्सीट्रायोल लहराता हुआ कहाँ पहुँचा? स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में उसने क्या कर दिया, increase absorption of calcium from small intestine. Small intestine में जो खाना है उससे रीअब्जॉर्प्शन करा दो कैल्शियम की, ब्लड की तरफ एब्जॉर्प्शन करा दो, दैट्स इट, सिंपल। तो अगर कैल्शियम की कमी हो गई है शरीर में, शरीर देखो कितना समझदार है, सिर्फ पीछे के वो चार लोब्यूल्स खाना वो हार्मोन बाहर निकालते हैं, पैराथॉर्मोन, तुम्हारी हड्डियों को भी घोल देगा, तुम्हारे सूसू से भी कैल्शियम ले लेगा, तुम्हारे खाने से भी अच्छे से कैल्शियम एब्जॉर्ब करा देगा। क्लियर सबको?
Ma'am previous slide.
ये मैंने तेरे से क्लियर पूछा, तू मुझे क्या आंसर दे रहा है?
मैम जो ये Parathyroid Gland लिखा है इसके आगे क्या लिखा आपने?
कुछ नहीं लिखा, ये मैंने बताया कि ये जो येलो येलो बनाया है ना, इसको Parathyroid Gland का है। ऐसे ऐसे नहीं लाइनें नहीं लगाई ना मैंने इसलिए।
Done ma'am.
अच्छा यहाँ फंसा था ये। डन।
छोटा पैकेट बड़ा।
हाँ पैरा <laughs> सही बोल रहे हो प्रतिभा छो, छोटा पैकेट बड़े धमाके वाला काम था इसका क्या कमाल का काम था ना इसने इंटेस्टाइन भी सिमुलेट कर दी किडनी से भी पंगे ले लिए <laughs> इसने हड्डियाँ भी हिला दी हमारे शरीर की। तो कमाल की चीज़ है पीछे छुप के बैठा है लेकिन जान ले ली इसने। <laughs> अब देखो।
Previous slide.
अच्छा। हम्म, कोई ना कोई ज़रूर बोलता है प्रीवियस लाइफ है
Yes, ma'am.
अब देखो अब ज़्यादा अच्छे से लगेगा। सी सेल क्या करते हैं? कैल्सिटोनिन रिलीज़ करते हैं और वो डिक्रीज करती है कैल्शियम का लेवल इन ब्लड। ब्लड में कैल्शियम का लेवल वो डिक्रीज कर रहे हैं। वो कब करेंगे? जब सफिशिएंट अमाउंट ऑफ़ कैल्शियम है तो तुमको बहुत सारा थोड़ी चाहिए, तब वो सिक्रीट करेंगे। तो अगर उनको ऐसा करना है, कैल्शियम का लेवल ब्लड में करना है कम, हम्म तो बताओ सी सेल की टारगेट सेल्स कौन से होंगे? कौन से सेल पे वो काम करे कि कैल्शियम का लेवल ब्लड के अंदर कम हो जाए?
Osteoclast.
Osteoclast.
वो भी ऑस्टियोक्लास्ट के पास जाते हैं पर उसको कर देते हैं शट डाउन, उसको करते हैं इनएक्टिवेट कि भाई नहीं, तू हड्डियाँ नहीं खाएगा, चुप करके बैठ जा। वो भी चुप करके बैठ जाता है कि कोई बात नहीं, आने दे पैराथॉर्मोन को, मैं उसके उसके साथ बात कर लूँगा। तो सी सेल और पैराथॉर्मोन मिलके कैल्शियम का लेवल हमारी बॉडी में मेंटेन करते हैं एक्चुअली। देखो दोनों इंपॉर्टेंट है। एक टाइम है जब ब्लड के अंदर बहुत ज़्यादा कैल्शियम होगा तो इसको एक्टिवेट होना है, एक टाइम है जब बहुत ज़्यादा कम कैल्शियम लेवल होगा तो उसको एक्टिवेट होना है। So they maintain it. Okay, clear? Calcium की होमोस्टेसिस को मेंटेन करते हैं। क्लियर हो गया?
Yes ma'am.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लिखिएगा। तो पीटीएच एंड कैल्सिटोनिन मैंने बताया है इनको कि स्टिमुलेट करने के लिए कभी हमने हमने पढ़ा था पिट्यूटरी से कोई हार्मोन निकल रहा है जो कैल्सिटोनिन पे इफेक्ट करता है, पीटीएच पे करता है, पढ़ा था? याद करके देखो, तुमने Thyroid Gland पे पढ़ा था, ये कभी पैराथायरॉयड पे पढ़ा था? नहीं पढ़ा था। नहीं, होमोस्टेसिस का मतलब होता है बॉडी में टेम्परेचर और इलेक्ट्रोलाइट और पानी का बैलेंस मेंटेन होना, that is a complete homeostasis. Temperature उसका एक पार्ट है। तो देखो हमने पढ़ा था पिट्यूटरी से हार्मोन आते हैं जो थायराइड को स्टिमुलेट करते हैं, पैराथायराइड को नहीं पढ़ा हमने। थायराइड के अंदर भी थायराइड हार्मोन की सिक्रीशन को स्टिमुलेट करते हैं, कैल्सिटोनिन नहीं पढ़ा। तो कब पता चलेगा पैराथायराइड को कि मुझे रिलीज होना है या कैल्सिटोनिन को मुझे रिलीज होना है? वो ब्लड से ही पता चलता है। जैसे ही ब्लड में, क्वेश्चन सुनो, जैसे ही ब्लड में कैल्शियम का अमाउंट कम हुआ तो कौन सा ऑर्गन एक्टिवेट हो जाएगा?
Ma'am parathyroid gland.
Parathyroid gland. और जैसे ही मेरे ब्लड में कैल्शियम का लेवल बहुत सारा हो गया तो कौन सा सिक्रेट होगा?
Ma'am C cell activate हो जाएँगे।
यस। तो इस इन दोनों के ऊपर पिट्यूटरी का कोई कंट्रोल नहीं है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है नीट के लिए, कंफ्यूज करेंगे तुम्हें क्योंकि थायराइड और पैराथायराइड कॉन्ट्रडिक्टरी हो गए। क्लियर?
Yes ma'am.
तो ब्लड लेवल में जो कैल्शियम का लेवल है वो ही रेगुलेट करता है इनके फंक्शन को। ओके, मैं लिख दूं?
Regulated by calcium level in blood. Receptors होते हैं वो रेगुलेट कर लेते हैं। तुमको रिसेप्टर की डिटेल में नहीं जाना तो क्यों परेशान होना है। ग्लूकोज के रिसेप्टर की डिटेल में जाना है तो पढ़ लेंगे इंसुलिन में, हमें क्या दिक्कत है, राइट। चलो कौन सेल्स कर लिया हमने। ओ ये क्या है, <laughs> क्या बनाएगी, पत्ते जैसी होती है Pancreas.
And
अरे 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 इतना गंदा डायग्राम कैसे तूने सही बता दिया।
Pancreas.
ये Pancreas के सेंट्रल डक्ट को क्या बुलाते थे हम?
duct of Wirsung.
हाँ, वीर बहादुर है ये, डक्ट और वीर संग, वेरी गुड। उस टाइम लेबलिंग बहुत अच्छे से कराई थी, बहुत मारूँगी याद नहीं तुम्हें। <laughs> नहीं साहिल, ओके। और ये जो सेल्स हैं ये अपनी सिक्रीशन यहाँ पे डाल रहे हैं, ये वाले सेल्स का नाम क्या है? हम्म,
Yes, ma'am.
हाँ वैसे तो एक को एसिनस कहेंगे, बाकी सारे एसिनाई। तो ये एसिनाई सेल्स हैं और ये अपनी सिक्रीशन डक्ट के अंदर डाल रहे हैं। तो ऐसे वाले कौन से ग्लैंड होते हैं? Endocrine, exocrine?
Ma'am exocrine.
Exocrine.
Exocrine है ये, एक्सोक्राइन पार्ट है ये Pancreas का, एसिनाई वाला। तो यहाँ पे एक आइलैंड भी तैर रहे थे ऐसे, याद है तुमको? ला, ला, ला। क्या बुलाते थे उनको?
Islet of Lang
Langerhans भाई के आइलैंड तैर रहे हैं, मुझे ऐसे ही याद है, आइलेट ऑफ लैंगरहन। कौन ज्यादा होता है, एसिनाई या आइलेट ऑफ लैंगरहन?
Yes, ma'am.
Islet of Langer.
Islet. Islets of Langerhans.
Acini ज्यादा होते हैं। आइलेट्स ऑफ लैंगरहन एक से दो परसेंट होते हैं सिर्फ, ठीक है, मुश्किल से वन टू टू परसेंट होते हैं सिर्फ, लेकिन वन टू टू परसेंट काफ़ी है। ये क्या सिक्रीट करते हैं, हार्मोन या केमिकल?
Hormones.
Hormone secrete करते हैं। तो ये सिक्रीट करते हैं केमिकल, जो किसमें मदद करते हैं? डाइजेशन ऑफ फूड। ड्यूोडेनम में खुलते हैं ना ये, इनके पास एंजाइम्स होते हैं इनमें क्या पे?
Yes, ma'am.
ओके, होता है क्या घर में? ऑलराइट, यस, तो इसमें एंजाइम्स भी होते हैं, राइट। चलो आइलेट्स ऑफ लैंगरहन की तरफ चलते हैं। तो आइलेट्स ऑफ लैंगरहन जो होते हैं अराउंड एक सौ दो मिलियन होते हैं, इतने से Pancreas में एक सौ दो मिलियन है, लेकिन तब भी एक से दो परसेंट। ले भाई तू पहले प्रीवियस स्लाइड ले, बोल लेना दियो। अगर बेटा ऑफलाइन क्लास होती ना और मेरे हाथ में चौक होता तो तेरे सर पे बहुत बार बजता। डन।
Yes ma'am.
देख आइलेट्स ऑफ लैंगर है, देखो फनी बात क्या है, मैं नहीं होंगी प्रीवियस स्लाइड पे। अच्छा है sir, give every time thirty seconds to write. अच्छा ठीक है भाई, ठीक है। वो प्रेजेंटेशन जो मैं क्लास के बाद भेजती हूँ फिर वो क्या है, हैं मजाक है?
ये देखो सजेशन मेरे को दे रहे हैं, इसको खुद सजेशन की जरूरत है लाइफ में। तो आइल्स ऑफ लैंगरहैंड 102% है ओवरऑल Pancreas में, लेकिन वो 102% भी 1 से 2 मिलियन है नंबर में, तो ऐसे कम मत समझना, 1-2 सेल बैठे हैं, 102 मिलियन बैठे हैं, लेकिन तब भी 1 टू 2% है, बाकी सारे ऐसे नए सेल्स है, ठीक है। तो ये मस्त यहाँ पे झुंड बना के बैठे हैं, ठीक है, ऐसे एक, एक स्पेशल कैटेगरी ऑफ सेल्स ऐसे बाहर ऐसे झुंड बना के बैठे हैं, गले लखे, उनके बीच में एक स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स है जिनको छुपा के रखा है इन्होंने, ऐसे ऐसे ही पड़े हैं वो तो खैर, ठीक है, इनके बारे में पढ़ते हैं। अच्छा, ओह ओके, आइए। बेटा ध्यान से देखना, मुझे इससे अच्छी फोटो नहीं मिली, सॉरी। ये डोडिनम से कंपैरिजन करने के लिए शायद उन्होंने ऐसे रखा है इस पिक्चर को। तो ये है Pancreas. तो जो तुमको पत्ते जैसी दिखती है ना, वो रियलिटी में ऐसी दिखती है, ऐसे दिल में छोटा कर देना कि ये आपने धोखा सा दिया है, तो, तो तुम जब इंसानों के अंदर देखोगे तो मुझे मत बोलना। नहीं नहीं अंशुल, इनकी काउंटिंग नहीं आनी चाहिए बेटा, पागल है क्या, मरेगा। ओके, कौन है ये? सुनिधि माइक ऑन करेगी तो तू पढ़ाएगी, साक्षी नहीं पढ़ाएगी। <laughs> So these are the pancreas. Okay चले आगे, तुम्हारे अंदर यही है।
Yes ma'am.
मुझे ऐसे बुरा लगा था जब मैंने Pancreas का रियल पिक्चर देखा तो कि मुझे पत्ते जैसी ही इमेजिन थी, जब मैंने देखा तो मेरे को थोड़ा हर्ट हुआ था। I hope तुम्हें भी हुआ हो।
यस मैम, हमें भी कुछ ऐसा लग रहा।
<laughs> होता है, धोखा होता है थोड़ा थोड़ा। मैंने दिखा दिया कि पता चला जब डॉक्टर बनो इंसान तुम्हारे आगे खुले और तुम सबसे पहले सोचो मैडम ने सब गलत पढ़ाया है। <laughs> नहीं यार, गलत नहीं पढ़ाया। <laughs> टेक्सचर कैसा होता है इसमें मैम? टेक्सचर बताऊं साहिल मैं तुझे? आ तू इधर आ, तेरा काटा पीटी करके छू के बताते हैं टेक्सचर कैसा होता है। सॉफ्ट ही होना चाहिए मुझे लगता है। कैसे सवाल है ये, टेक्सचर कैसा होता है? हे भगवान, भगवान का शुक्र है तेरे जैसे लोग पेपर नहीं बनाते। <laughs> बच्चे रो देंगे, कहेंगे सारा Pancreas पढ़ दिया, क्वेश्चन आया टेक्सचर कैसा होता है। <laughs> अब देखो Pancreas में क्या पूछते हैं, मेरे को लगता है Pancreas की स्पेलिंग गलत है। <laughs> Pancreas में पूछते हैं कैसा ग्लैंड है, ये बहुत ही धोखा देने वाला ग्लैंड है, पत्ते जैसा हमारी बुक में दिखता है लेकिन रियलिटी में नहीं दिखता। ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, लेकिन ये क्वेश्चन में नहीं आएगा। तो वो क्या आएगा कि Pancreas होते हैं मिक्सोक्राइन ग्लैंड। मिक्सोक्राइन का मतलब
Exo and endo.
And exocrine.
और हेटेरोक्राइन ग्लैंड, हेटेरोक्राइन मतलब मोर देन वन टाइप, उस, उसका जो फंक्शन है मोर देन वन टाइप है, तो उसको हेटेरोक्राइन भी कहते हो। डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स भी होते हैं उसमें, ठीक है। तो मिक्सोक्राइन हेटेरोक्राइन कोई भी टर्म यूज कर सकते हैं, घबराने का नहीं, Pancreas दोनों है, राइट। उनके पास पड़े होते हैं बहुत प्यारे प्यारे 3 डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स। देखो ये तुमको तुम्हारे सिलेबस में लिमिटेड है, किसी भी चीज को ज्यादा पढ़ोगे उसमें बहुत कुछ मिलेगा। तुमको इतना ही समझना है कि Pancreas में 3 डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स है। एक है ग्लूकागॉन, ठीक है, ग्लूका था वो चला गया, ग्लूकोज पी के तुम चले गए, ग्लूकागॉन। दूसरा है इंसुलिन। इंसुलिन है बहुत इंपॉर्टेंट, इंसुलिन से क्वेश्चन आता है डायबिटीज के ऊपर, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ये, इंसुलिन को मत भूलना। और तीसरा है सोमैटोस्टेटिन। सोमैटोस्टेटिन पूछा था तुमने मुझसे, सोमैटोस्टेटिन कहाँ पढ़ा था? पढ़ा है ये वर्ड कहीं
Ma'am growth Releasing.
Growth
Growth hormone में। ग्रोथ इनहिबिटिंग हार्मोन किसने सिक्रीट किया था?
Anterior pituitary.
Inhibiting hormone कौन सिक्रीट करते हैं?
Ma'am
hypothalamus.
Hypothalamus ने सिक्रीट किया था।
Hypothalamus.
देखो यहाँ देखो कितना कितना बुरा लग रहा है, जैसे जज्बातों से खेल रहे हैं मेरे। सोमैटोस्टेटिन एक तो इस भाई ने रिलीज किया था हाइपोथैलेमस ने, अब यहाँ पर कौन रिलीज कर रही है? Pancreas. मैं तो कंफ्यूज हो जाऊँगी ना क्वेश्चन में क्या पूछा, मेरा क्या कसूर है, है ना?
Pancreas.
लेकिन नहीं, मेरे तो नंबर कट हो जाएँगे, मेरे को यहाँ लिखना पड़ जाएगा। ठीक है, तो सोमैटोस्टेटिन क्या करता था? इनहिबिट ग्रोथ, ग्रोथ के ऊपर फर्क कर रहा है ना वो। लेकिन सोमैटोस्टेटिन क्या कर रहा है? इट इनहिबिट, देखो है दोनों इनहिबिटिंग, दोनों नेगेटिव लोग हैं। इनहिबिट किसको? ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन। तो ये Pancreas में सिक्रीट होके उन्हीं के सिक्रीशन पे फर्क डाल रहा है, वो हाइपोथैलेमस वाला ग्रोथ पे डाल रहा है। तो बेटे ये लिख लो, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट है। जैसे साहिल कल पूछा था ना तूने, तो कंप्लीटली डिफरेंट है एक दूसरे से, नाम सेम है। हो सकता है तुम दो साक्षी को जानते हो, सेम थोड़ी होगी यार, हो सकता है कमबख्त ज्यादा इंटेलिजेंट हो बहुत। डन, बताओ।
Yes, ma'am.
Alright, alright, okay okay Sahil, hold on. आगे चल भी नहीं रही है अभी तो मैं बोलने वाली हूँ बहुत सारा कुछ। देखो इस स्लाइड में बहुत कुछ है, यहीं कवर कर लेते हैं। <laughs> छोटे में हो जाएगा। रुको इसके डब्बे बना देती हूँ, स्लाइड गंदे करने का अपना ही मजा है। टुटू, टुटू, टुटू। मेरे नोट्स इसलिए नहीं मैं भेजती, मेरे नोट्स में हर कोने में कुछ लिखा होता है। एक बार एक इंजीनियरिंग वाले से मैं कुछ समझ रही थी एप्टीट्यूड का, तो इंजीनियर क्या होता है एक पेज के हर एक कोने में लिखते हैं। मैं उसे कुछ समझ रही थी और मैंने कुछ लाइन छोड़ दी और मैं नेक्स्ट पेज पे गई एंड he was like क्या इतनी जगह तो थी। फिर मैं वापस गई और उतनी जगह में ही उसने मुझे समझाया। फिर तब से मेरे को हो गया कि हाँ यार इतनी सारी जगह तो है, हर कोने में लिख दो। मैम हार्मोन एंड ग्लैंड का नहीं, नहीं अंशु, नहीं नहीं, क्योंकि ब्लड सप्लाई होती है ना तो जनरली सारे आपको थोड़े पिंकिश कलर के दिखते हैं, लेकिन जब आप उनको डेड बॉडी के उसमें देखोगे एग्जाम्पल में तो सब आपको ग्रे से कलर के दिखेंगे और फिर तू कहेगा मैम आपने बताया नहीं। <laughs> मेरा ब्लड सप्लाई की वजह से सब गुलाबी गुलाबी दिखते हैं, गुलाबी गुलाबी गालों जैसे, है ना। इधर आ, इधर देख कहा जाता है Pancreas ग्लूकागॉन, ग्लूकागॉन सिक्रीट कर रहे हैं। तो ग्लूकागॉन जो होता है it's an hormone. सबसे पहले तो ये तीनों हार्मोन है। जो ग्लूकागॉन सिक्रीट सिक्रीशन हो रही है उसका टारगेट क्या है?
नहीं ओए नहीं नहीं साइड नहीं। तो टारगेट साइट उसका क्या है? लीवर सेल्स। यार ये आगे चलते हैं, अभी नहीं आएगा समझ, मैं अभी कुछ भी बोल रही हूँ। <laughs> इधर आओ। ये तुमको याद है वो जो झुंड बना के खड़े थे Pancreas के अंदर ऐसे, और बीच में ऐसे कुछ बातें कर रहे थे और बीच में कुछ सेल्स जो लहराते हुए जा रहे थे। तो बेटे जैसे घर में लाडला बेटा होता है ना, उसको बिल्कुल सेंटर में रखते हैं। हमारी क्लास में भी लाडला बेटा है, बहुत सारे हैं, है ना। तो जो लाडला बेटा है तो वो है बीटा सेल्स। तो बीटा सेल्स को रखा है सेंटर में, बिल्कुल ऐसे प्रोटेक्ट करके कि हाय मेरे लाडले बेटे को नजर ना लग जाए, इसका गला ना खराब हो जाए, है ना। तो लाडले बेटे को एकदम बचा के रखा हुआ किनने? अल्फा सेल्स ने। तो तुमने कभी सुना है अल्फा मेल्स, ऐसा कुछ फीचर सुना है? पता तुम्हें?
Yo yo ma'am.
Alpha males होते हैं तो very in nature actually they are the one which are very good in sexual reproduction. उनके बहुत अच्छे ट्रेट्स हैं, तो उनको हम अल्फा मेल कहते हैं, जिनका राज चलता है। तो सारे अल्फा मेल्स ने इसको करेक्ट करके रखा है हमारे लाडले बच्चों को, ठीक है। तो अल्फा सेल्स बाहर की तरफ दिख रहे हैं तुमको गुच्छा बना के, बीटा सेल्स अंदर की तरफ। एक और सेल्स होते हैं जिनका नाम है डेल्टा सेल। इन बिटवीन आपको इनके बीच में मिल जाएंगे यहाँ का डेल्टा सेल्स। उसके बारे में NCERT ज़्यादा जिक्र नहीं करती, लेकिन पता होना चाहिए कि डेल्टा सेल्स are responsible जो सोमैटोस्टैटिन रिलीज करते हैं, जिसका फंक्शन मैंने यहाँ करा दिया, राइट। चले आगे अब अल्फा और बीटा सेल पे।
Yes, ma'am.
Yes ma'am.
देखो तो डेल्टा मत भूलना, हम्म? तो देखो अल्फा सेल्स और बीटा सेल्स क्या करते हैं, इनका जो एक तो इनकी फंक्शनिंग कौन कंट्रोल करता है, इनकी फंक्शनिंग जो कंट्रोल करता है, क्या मैंने कभी बताया हाइपोथैलेमस या पिट्यूटरी से कोई हार्मोन रिलीज कर रहा है जो अल्फा और बीटा सेल को रेगुलेट कर रहा है, ऐसा कुछ बताया था मैंने कभी?
No ma'am.
नहीं।
No, ma'am.
तो इनकी Functioning कौन रेगुलेट कर रहा है? By blood glucose level. बेटा तेरे खून में ग्लूकोज का लेवल कम तो ये काम करेंगे, ग्लूकोज का लेवल ज्यादा तो ये काम करेंगे। तो बेसिकली हर टाइम ये काम करते रहेंगे। जब मैंने खाना खाया ग्लूकोज बढ़ गया ना, एक्टिवेट हो जाएंगे। जब मेरे सिस्टम में खाना नहीं है, ग्लूकोज कम है, तब भी एक्टिवेट होंगे, ठीक है। ये बात क्लियर?
Yes ma'am.
ठीक है मैम।
Yes, ma'am.
आओ फिर आओ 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 जल्दी से खत्म करते हैं। चलो देखो पहली कंडीशन, जब ग्लूकोज की कमी है बॉडी में, क्यों? क्योंकि जतिन ने क्या रखा है आज?
करवा चौथ का व्रत।
Fast.
करवा का व्रत। ये कौन था जिसको बहुत अच्छे से याद है? हैं? एक मिनट यार, चार्जिंग लगानी है, एक मिनट, जाना मत जाना मत, आज ही खत्म होगी सब कुछ। तीसरी बार कैमरा बंद कर रही हूँ मैं। ओ, ओ।
बोला था कि आप कुछ सुनाओ, मैं सुनाऊँगी, क्या सुनाऊँगी? ओके, कौन है यार इसका माइक ऑन है? साहिल तू ही पढ़ा ले भाई, मैं क्यों पढ़ा रही हूँ? तो आज है साहिल जत, जतिन का करवा चौथ का व्रत, उसको लगता है वो मिलेगी। <laughs> कुछ नहीं होना इसका। तो जब इसका करवा चौथ का व्रत हुआ, अच्छा साहिल भगवा दूँगी मैं तुझे। तो जब करवा चौथ का व्रत हुआ तो उसके शरीर में ग्लूकोज की होगी कमी। शरीर जब भी मैं बोलूँ तो मैं ब्लड की बात कर रही हूँ, ठीक है बेटा, ब्लड लिख लो, कोई बहुत इंटेलिजेंट बच्चे कंफ्यूज मत हो जाना भाई। जब ब्लड के में ग्लूकोज की कमी होगी तब उसकी रक्षा करने के लिए कौन आए हैं? ग्लाइकोजन, ठीक है। तो glycogen is what?
Stored food.
Stored glucose source. Glucose का सोर्स है स्टोर्ड वाला, कहाँ मिलता है?
लीवर में।
लीवर में, हाँ। तो जब ज, हाँ जतिन ऐसे करवा चौथ का व्रत रखा है, कह रहा है हाय राम अभी तो सुबह के दस बजे हैं, चाँद कब निकलेगा, ठीक है। तो उसके उसके बॉडी में जो लीवर है वो समझ गया, कहता है इससे नहीं हो पाएगा भाई। तो लीवर ने क्या बोला, मैं अपना ग्लाइकोजन ब्लड में दे रहा हूँ, जा ब्लड में चला जा, और वहाँ पर एक हार्मोन है जो तुझे तोड़ देगा, और वो हार्मोन कौन सा है? ग्लूकागॉन। सो ग्लूकागॉन, ग्लूका Pancreas से निकलता है ये ग्लूका और जाता है गॉन ना, तो ये जाता है ब्लड में तैर तैर के लीवर के पास, और वहाँ पर वो ग्लाइकोजन को पकड़ के तोड़ डालता है और ग्लूकोज को रिलीज करा देता है ब्लड के अंदर। सो एज ए रिजल्ट क्या हुआ, ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल इंक्रीज हो गया, हुआ।
Yes ma'am.
ये है एक फंक्शन ग्लूकागोन का, ठीक है। तो ग्लूकागोन क्या करता है, ग्लूकागोन एक हार्मोन है, किसने सिक्रीट करा बताओ, कौन से सेल ने?
Pancreas.
Pancreas.
Pancreas का कौन सा सेल है? अच्छा, ओ
Islet of Langerhans.
अच्छा, ओ हो हो हो, ये दिक्कत है तुम्हारी। तुम्हें नहीं पता अल्फा नहीं किया, बीटा नहीं किया, बेटा अल्फा नहीं किया। ओके, कि क्या बोल रहे हैं, अल्फा सेल्स ने सिक्रीट किया ग्लूकागोन। ग्लूकागोन कब सिक्रीट किया? जब जतिन ने रखा था व्रत, तो शरीर में थी ग्लूकोज की कमी, तो जैसे ही जतिन व्रत रखेगा उसकी बॉडी में ग्लूकागोन रिलीज होगा और वो ग्लाइकोजन के टांगे तोड़ के ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल इंक्रीज कर देगा। तो टारगेट साइट क्या हो गई? लीवर सेल्स, करेक्ट। इन्हीं को हम बुलाते हैं हेपेटोसाइट्स। अब ये नीट में क्वेश्चन आएगा तो रोगे तो नहीं।
Yes ma'am. No ma'am.
No ma'am.
और इनकी वजह से क्या हुआ, जतिन के खून में ग्लूकोज का लेवल बढ़ गया, तो ऐसी कंडीशन को हम बोलेंगे बढ़ गया मतलब हाइपर, ग्लूकोज का बना तो ग्लाइसीमिया, तो हाइपर ग्लाइसीमिक ये भी हार्मोन है। कौन सा और हार्मोन था जो हाइपर ग्लाइसीमिक था?
कोई बात नहीं, बताऊंगी मैं तुम्हें एक दिन पकड़ के। चलो इतना क्लियर, ज्यादा नहीं रुलाती मैं तुम्हें, इतना।
Yes.
अच्छा आगे चलते हैं, आओ। ओहो, इस प्रोसेस को जब आप लोग ग्लाइकोजन को तोड़ते हो ग्लूकोज में, इसको बहुत ही फैंसी वर्ड में क्या बुलाते हैं?
Glycogenolysis.
हाँ, लाइसिस मतलब तोड़ दो, तोड़ दो।
Glycogenolysis.
तो जैसे तुम ज्यादा कभी, हाँ कभी से घर में लड़ाई हो जाए तो पलट के मम्मी को जवाब दो, तो तुम्हें भी तोड़ दिया जाता है ना, तो मम्मी भी तुम्हारी लाइसिस करती है। तो तब अतुल जी जीनोलाइसिस, तरुण जीनोलाइसिस होता है, ठीक है। यहाँ पर कौन सी होती है? ग्लाइकोजन को तोड़ रहे हैं ना, तो ग्लाइकोजन यहाँ से उठा रहे हो, पूरा का पूरा वर्ड लिखा है यार, तो ग्लाइकोजन को तोड़ो, राइट, डन।
Yes.
Yes ma'am.
हाँ एक्चुअल में <laughs> कितने अच्छे से सबको समझ आ गया ना। एक्चुअल में इन टर्म्स के ऊपर क्वेश्चन आते रहते हैं, तो मैं तुमको एक बार एक साथ भेज दूंगी। अच्छा, ग्लाइकोजन और क्या करता है? ग्लाइकोजन आल्सो प्रमोट ग्लूकोनियोजेनेसिस। ओहो हो, ये क्या हो गया? हाँ राइट जतिन, सॉरी साइड, नियो मतलब नया, न्यू। तो देखो अगर ग्लूकोज का जो रिजर्वियर था वो ग्लाइकोजन था, उसको तोड़ के तुमने ग्लूकोज निकाल दिया, लेकिन अब तुम एनर्जी ड्राइव कर रहे हो, लेकिन ग्लूकोज के स्टोर को नहीं तोड़ रहे, तुम किसी और को तोड़ रहे हो। अगर मैं <laughs> ग्लूकोज को हटा दूं तो और एनर्जी के लिए शरीर में क्या बचा?
Protein
protein and lipids, है ना। एनर्जी इसी से निकालते थे, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड। तो प्रोटीन एंड लिपिड पड़े। अब मैं प्रोटीन एंड लिपिड को तोड़ के उनसे एनर्जी निकाल के ब्लड में डाल रही हूँ, क्योंकि जतिन का अभी भी करवा चौथ चल रहा है और दोपहर के एक बज रहे हैं और ये अभी भी कह रहे हैं चांद कब निकलेगा। तो इसका जो ग्लाइको, ग्लूकागोन होता है वो कहता है कि इससे नहीं हो पाएगा, <laughs> मुझे कुछ करना पड़ेगा। तो वो प्रमोट करता है ग्लूकोनियोजेनेसिस। ग्लूकोनियोजेनेसिस, अब जेनेसिस तो सिंथेसिस होती है, तो ये तो गड़बड़ हो गई नाम में, है ना। तो एक्चुअली क्या होता है, ग्लूकोनियोजेनेसिस का मतलब होता है कि आप एक्सेप्ट ग्लूकोज सोर्स, किसी और सोर्स से लाइक प्रोटीन या लाइक लिपिड, उनको तोड़ो और उनसे आप ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को ड्राइव करो, तो उस प्रोसेस को ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं। तुमको डिटेल में नहीं जाना है, पर तुमको इतना समझना है कि अगर बॉडी में ग्लूकोज की जनरेशन ब्लड के अंदर हो रही है आकर, ठीक है, लेकिन ग्लाइकोजन की वजह से नहीं हो रही, किसी और सोर्स से हो रही है, तो उस प्रोसेस को हम कहेंगे ग्लूकोनियोजेनेसिस, क्योंकि ग्लूकोज की फॉर्मेशन हो रही है लेकिन किसी नए सोर्स से हो रही है और चाहिए हमें ग्लूकोज ही था। बात समझ आई?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Right, very good. कल समझ नहीं आया था क्वेश्चन, ठीक है। तो ये ग्लूकोनियोजेनेसिस में कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक नहीं कर रहे पर किसी अदर सोर्स को ब्रेक कर रहे हैं, तो ग्लूकागन ग्लूकोनियोजेनेसिस को प्रमोट करता है, ठीक है। तो याद रखना, अपनी कॉपी में लिखो, अभी लिखो, दो पॉइंट लिखो। पहला, glucagon what it does, it promotes ग्लाइकोजिनोलाइसिस तोड़ देगा glycogen. Second point, glucagon promote gluconeogenesis. Lysis और जेनेसिस में कंफ्यूज नहीं होना है, न्यू से याद रखना। क्लियर? ये वो वाला क्वेश्चन है जो तुम्हारे नेगेटिव नेगेटिव में नंबर कटवाएगा, तो सावधान। ओके मैम, पर जेनेसिस का मतलब हो बेटा अंशुल, प्रोटीन का ब्रेकडाउन करके जो चीज़ वो बनाने की उससे कोशिश कर रहा है that is glucose, आगे कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस करके तो ग्लूकोज की तो फॉर्मेशन हो गई ना, तो ग्लूकोज की फॉर्मेशन हो रही है इसलिए वर्ड जेनेसिस आया है, और किसी नए सोर्स से हो रही है इसलिए वर्ड नियो आया है।
Yes ma'am.
ठीक है,
Yes ma'am.
Okay. Glucagon एक और चीज करता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो पूछी भी थी मुझसे, कि glucagon stop cellular uptake of glucose. यार मैं बात बता, अभी हमें ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल बढ़ाना है बहुत बढ़िया तरीके से, तो मैं ब्लड में बढ़िया से ग्लूकोज का लेवल बढ़ा रही हूँ और साथ साथ सारे सेल उसको लेते जा रहे हैं, तो दो बजे तक जाती हूँ तो बेहोश हो जाएगा करवा चौथ के व्रत से। तो क्या करता है ग्लूकागन, एक और चीज इंश्योर कर रहा है कि जितने भी सेल्स है ना बॉडी में, ये ये ग्लूकोज ले ना पाए। ठीक है, अभी पहले ब्लड में ग्लूकोज का लेवल में बढ़ाना है, तो stop cellular uptake of glucose by cells, ये भी कराता है हमारा ग्लूकागॉन। तीन फंक्शन कराया है, इतना क्लियर है? ये NCERT की लाइन है, इतना क्लियर है?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, यहीं तक करते हैं। इंसुलिन तुम्हें कल।